प्रेरितों के कामों का वर्णन अध्याय एक हे थियुफिलुस, मैंने पहली पुस्तिका उन सब बातों के विश्य में लिखी, जो इश्यु ने आरंभ में किया और करता और सिखाता रहा। उस दिन तक जब वह उन प्रेरितों को जिन्हें उसने चुना था, पवित्र आत्मा के द्वारा आग्या दे कर उपर उठाया न गया। और उसने दुख ठाने के बाद बहुत से पके प्रमानों से अपने आप को उन्हें जीवित दिखाया, और चालिस दिन तक वह उन्हें दिखाई देता रहा, और परमेश्वर के राज की बातें करता रहा, और उन से मिलकर उन्हें आग्या दी कि यरुशलेम को न छोड़ो, परन्त पिता की उस प्रतिग्या के पूरे होने की बाट जोहते रहो, जिसकी चर्चा तुम मुझ से सुन चुके हो, क्योंकि यहन्ना ने तो पानी में बप्तिस्मा दिया है, परन्त थोड़े दिनों के बाद तुम पवित्रात्म से बप्तिस्मा पाओगे। नहीं, परन्त जब पवित्रात्म तुम पर आएगा, तब तुम सामर्थ पाओगे, और यरुशलेम और सारे यहुदिया और सामरिया में और प्रत्वी की छोर तक मेरे गवाह होगे। कहने लगे, हे गलीली पुर्शो, तुम क्यों खड़े स्वर्ग की ओर देख रहे हो। यही ईशु जो तुम्हारे पास से स्वर्ग पर उठा लिया गया है, जिस रीती से तुमने उसे स्वर्ग को जाते देखा है, उसी रीती से वह फिर आएगा। तब वे जैतुन नाम के पहाड से, जो यरुशलेम के निकट एक सब्द के दिन की दूरी पर है, यरुशलेम को लोटे। और जब वहां पहुँचे तो वे उस अटारी पर गए, जहां पत्रस और युहन्ना और याकूब और अंद्रियास और फिलिपुस और थोमा और बरत उसके भाईयों के साथ एक चित्त होकर प्रार्थना में लगे रहे। और उन्हीं दिनों में पत्रस भाईयों के बीच में जो एक सो बीस व्यक्ती के लगभग इखटे थे, खड़ा होकर कहने लगा, हे भाईयों, अवश्य था कि पवित्र शास्तर का वहलेख पूरा हो, ज उसने अधर्म की कमाई से एक खेत मोल लिया, और सिर के बल गिरा, और उसका पेट फट गया, और उसकी सब अंतरियां निकल पड़ी, और इस बात को यरुशलेम के सब रहने वाले जान गए, यहां तक कि उस खेत का नाम उनकी भाशा में हकल दमा अर्थात लोहू का खेत प इशु हमारे साथ आता जाता रहा, अर्थात यहन्ना के बप्तिस्मा से लेकर उसके हमारे पास से उठाए जाने तक, जो लोग बराबर हमारे साथ रहे, उचित है कि उन में से एक व्यक्ति हमारे साथ उसके जी उठने का गवाह हो जाए, तब उन्होंने दो को खड़ा किय एक यूसुफ को जो बरसबा कहलाता है, जिसका उपनाम यूस्तुस है, दूसरा मत्याह को, और यह कहकर प्रातना की, कि हे प्रभु, तू जो सब के मन जानता है, यह प्रगट कर, कि इन दोनों में से तूने किस को चुना है, कि वह इस सेवकाई और प्रेरिताई का पदले, जिसे यहूदा छोड़ कर अपने स्थान को गया, तब उन्होंने उनके बारे में चिठियां डाली, और चिठि मत्याह के नाम पर निकली, सो वह उन ग्यारह प्रेरितों के साथ गिना गया, प्रेरितों के कामों का वर्णन दूसरा अध्याए, जब पिंते कुस्त का दिन आ आग किसी जीभें फट्ति हुई दिखाई दी, और उन में से हर एक पर आठैरी, और वे सब पवित्रात्मा से भर गए, और जिस प्रकार आत्मा ने उन्हें बोलने की सामर्त दी, वे अन्य अन्य भाशा बोलने लगे, और आकाश के नीचे की हर एक जाती में से भक्त यहू और वे सब चकित और अचम्भित होकर कहने लगे, देखो ये जो बोल रहे हैं, क्या सब गलीली नहीं? तो फिर क्यों हमें से हर एक अपनी अपनी जन्व भूमी की भाशा सुनता है? हम जो पार्थी और मेदी और इलामी लोग और मिसुपतामिया और यहूदिया और कपदूकिया और पुंतुस और आसिया और फ्रूगिया और पंपूलिया और मिसर और लिबुवा देश जो कुरेने के आसपास है, इन सब देशों के रहने वाले और रोमी प्रबासी, क्या य यहुदी क्या यहुदी मत धारन करने वाले क्रेती और अर्बी भी हैं। परंतु अपनी अपनी भाष्या में उनसे परमेश्वर के बड़े-बड़े कामों की चर्चा सुनते हैं। और वे सब चकित हुए और घबरा कर एक दूसरे से कहने लगे कि यह क्या हुआ चाहता है। परंतु औरों ने ठटा करके कहा कि वे तो नई मदिरा के नशे में हैं। पत्रस उन ग्यारा के साथ खड़ा हुआ और उंचे शब्द से कहने लगा कि हे यहुदियो और हे यरुशलेम के सब रहने वालो यह जान लो और कान लगा कर मेरी बातें सुनो। जैसा तुम समझ र के दिनों में ऐसा होगा कि मैं अपना आत्मा सब मनुष्यों पर उंडेलूंगा और तुम्हारे बेटे और तुम्हारी बेटियां भविश्दवानी करेंगी और तुम्हारे जवान दर्शन देखेंगे और तुम्हारे पुर्णिये स्वपन देखेंगे। बरन मैं अपने दासों और अपनी दासियों पर भी उन दिनों में अपने आत्मा में से उंडेलूंगा और वे भईशद्वानी करेंगे और मैं उपर अकाश में अद्भुत काम और नीचे धर्ती पर चिन्ह अर्थात लोहू और आग और धुएं का बादल दिखाऊंगा प्रभु के महान और प्रसिध दिन के आने से पहले सूर्य अंधेरा और चांद लोहू हो जाएगा और जो कोई प्रभु का नाम लेगा वही उधार पाएगा हे इसराइलियो ये बातें सुनो कि ईश्व नासरी एक मनुष्य था जिसका परमेश्वर की और से होने का प्रमान उन सामर्थ के कामों और आश्चर के कामों और चिन्हों से प्रगठ है जो परमेश्वर ने तुमारे बीच उसके द्वारा कर दिखलाए जिसे तुम आप ही जानते हो उसी को जब वह परमेश्वर की ठराही हुई मंसा और होनहार के ग्यान के अनुसार पकड़वाया गया तो तुम ने अधर्मियों के हाथ से उसे क्रूस पर चड़वा कर मार डाला परंतु उसी को परमेश्वर ने मरत्यु के बंधनों से छुड़ा कर जिलाया क्यों कि वह मेरी दाहिनी ओर है ताकि मैं डिग न जाऊं इसी कारण मेरा मन आनंद हुआ और मेरी जीव मगन हुई बरन मेरा शरीर भी आशा में बसा रहेगा क्योंकि तू मेरे प्राणों को अधलोक में न छोड़ेगा और न अपने पवित्र जन को सडने ही देगा तूने मुझ जीवन का मार्ग बताया है तू मुझे अपने दर्शन के द्वारा आनंद से भर देगा हे भाईयो मैं उस कुलपती दावुद के विशय में तुम से साहस के साथ कह सकता हूँ कि वह तो मर गया और गाड़ा भी गया और उसकी कब्र आज तक हमारे यहां वर्तमान हैं सो पहले ही से देखकर मसी के जी उठने की विशय में भविश्दवानी की कि ना तो उसका प्राण अधलोक में छोड़ा गया और ना उसकी देह सडने पाई इसी इश्यू को परमेश्वर ने जिलाया जिसके हम सब गवाह हैं इस प्रकार परमेश्वर के दाइने हाथ से सर्व पोचपद पाकर और पिता से वह पवितरात्मा प्राप्त करके जिसकी प्रतिग्या की गई थी उसने यह उंडेल दिया है जो तुम देखते और सुनते हो क्योंकि दाउद तो स्वर्ग पर नहीं चड़ा परंतु वह आप कहता है कि प्रभू ने मेरे प्रभू से कहा मेरे दाहिने बैठ जब तक कि मैं तेरे बैरियों को तेरे पाउं तले की चौकी न कर दूँ सो अब इस्राइल का सारा घराना निश्चे जान ले कि परमेश्वर ने उसी इश्य को जिसे तुम ने क्रूस पर चढ़ाया प्रभू भी ठहराया और मसीब ही तब सुनने वालों के ह अपने पापों की क्षमा के लिए यश्य मसी के नाम से बबतिस्मा ले तो तुम पवितरात्मा का दान पाओगे क्योंकि यह प्रतिग्या तुम और तुम्हरी संतानों और उन सब दूर दूर के लोगों के लिए भी है जिनको प्रभू हमारा परमेश्वर अपने पास बु जाया कि अपने आपको इस तेड़ी जाती से बचाओ सो जिन्होंने उसका वच्चन ग्रहन किया उन्होंने बबतिस्मा लिया और उसी दिन तीन हजार मनिश्यों के लगभग उन में मिल गए और वे प्रेड़तों से शिक्षा पाने और संगती रखने में और रोटी और प्रार्तना करने में लौलीन रहे और सब लोगों पर भैचा गया और भहुत से अदभुत काम और चिन्हों प्रेड़तों के द्वारा प्रगट होते थे और वे सब विश्वास करने वाले इकटे रहते थे और उनकी सब वस्तवें साजे की थी और वे अपनी अपनी पत्ती और सामान बेच बेच कर जैसी जिसकी आवशक्ता होती थी बांट दिया करते थे और वे प्रति दिन एक मन होकर मंदिर में इखटे होते थे और घर घर रोटी तोड़ते हुए आनंद और मन की सिधाई से भोजन किया करते थे और परमेश्वर की स्तुती करते थे और और सब लोग उनसे प्रसन्द थे और जो उध्धार पाते थे उनको प्रभू प्रति दिन उन में मिला देता था। तो उन से भीक मांगी। पतरस न यहनना के साथ उसकी और ध्यान से देख कर कहा। हमारी और देख। सुवह उनसे कुछ पाने की आशा रखते हुए उनकी और ताकने लगा। तब पतरस ने कहा चांदी और सोना तो मेरे पास है नहीं परंतु जो मेरे पास है वह तुझे देत और वह उचल कर खड़ा हो गया और चलने फिरने लगा और चलता और कूता और परमेश्वर की स्थुती करता हुआ उनके साथ मंदिर में गया। सब लोगों ने उसे चलते फिरते और परमेश्वर की स्थुती करते देख कर उसको पहचान लिया कि यह वही है जो मंदिर के स तुन्दर फाटक पर बैट कर भीक मांगा करता था और उस घटना से जो उसके साथ हुई थी वे बहुत अचंबित और चकित हुए। अपनी सामर्थ या भक्ती से इसे चलता फिरता कर दिया। करता को मार डाला जिसे परमेश्व ने मरे हुँ में से जिलाया और इस बात के हम का वहा हैं। और उसी के नाम ने उस विश्वास के द्वारा जो उसके नाम पर है इस मनुश को जिसे तुम देखते हो और जानते भी हो सामर्थ दी है। और निश्चे उसी विश्वास ने जो उसके द्वारा है इसको तुम सब के सामने बिलकुल भला चंगा कर दिया है। और अब हे भाईयो मैं जानता हूँ कि यह काम तुमने अज्ञानता से किया और वैसा ही तुमारे सरदारों ने भी किया। परंतु जिन बातों को परमेश्वर ने सब भविश्दक्ताओं के मुख से पहले ही बताया था कि उसका मसीह दुख उठाएगा। उन्हें उसने इस रीती से पूरी किया। इसलिए मन फिराओ और लोटाओ कि तुम्हारे पाप मिटाये जाएं जिससे प्रभू के सनमुख से विश्रानती के दिन आएं और वह उस मसीह इश्यू को भेजे जो तुम्हारे लिए पहले ही से ठराया गया है। अवश्य है कि वह स्वर्ग में उस समय तक रहे जब तक कि वह सब बातों का सुधार न कर ले जिसकी चर्चा परमेश्र ने अपने पवित्र भश्ड़क्ताओं के मुख से की है जो जगत की उत्पत्ती से होते आए हैं। जैसा कि मुसा ने कहा प्रभू परमेश्र तुम्हारे भाईयों में से तुम्हारे लिए मुझ सा एक भश्ड़क्ता उठाएगा जो कुछ वह तुम से कहे उसकी सुनना। प्रंतु प्रतेक मनुष जो उस भषड़क्ता की न सुने लोगों में से नाश किया जाएगा और सामुयल से लेकर उसके बाद वालों तक जितने भषड़क्ताओं ने बात कही उन सब ने इन दिनों का संदेश दिया है। तुम भषड़क्ताओं की संतान और उस वाचा के भागी हो जो परमेश्वर ने तुम्हारे बाप दादों से बांधी जब उसने इब्रहीम से कहा कि तेरे वंश के द्वारा प्रत्वी के सारे घराने आशीश पाएंगे। परमेश्वर ने अपने सेवक को उठा कर पहले तुम्हारे पास भेजा कि तुम में से हर एक को उसकी बराईयों से फेर कर आशीश दे। दूसरे दिन तक हवालात में रखा क्योंकि संध्या हो गई थी। परंतु वच्चन के सुनने वालों में से भहतों ने विश्वास किया और उनकी गिंती पांच हजार पुर्शों के लगभग हो गई। दूसरे दिन ऐसा हुआ कि उनके सरदार और पुर्णिये और शास्त्री और महायाजक हन्ना और कैफा और युहन्ना और सिकंदर और जितने महायाजक के घराने के थे। सब यरुशले में घटे हुए और उन्हें बीच में खड़ा करके पूछन लगे कि तुमने यह काम किस सामर्थ से और किस नाम से किया है। तब पतरस ने पवित रात्म से परिपूर्ण होकर उन से कहा। हे लोगों के सरदारों और पुर्णियों इस दुरबल मनुश के साथ जो भलाई की गई है यदि आज हम से उसके विशय में पूछ पाच की जाती है तो वह क्योंकर अच्छा हुआ। तो तुम सब और सारे इसराईली लोग जान लें कि इश्य मसी नासरी के नाम से जिसे तुमने क्रूस पर चढ़ाया और परमेश्वर ने मरे हुँ में सिजिलाया यह मनुश तुम्हारे सामने भला चंगा खड़ा है। यह वही पत्थर है जिसे तुम राजमिस्ट्रियों ने तुछ जाना और वह कोने के सिरे का पत्थर हो गया। Insurance और किसी दूसरी के द्वारा उधार नहीं क्योंकि स्वर्ग के नीचे मनुश्यों में और कोई दूसरा नाम नहीं दिया गया जिसके द्वारा हम उधार पा सक जब उन्होंने पत्रस और युहन्ना का हियाव देखा और यह जाना कि ये अनपण और साधरन मनुष्य हैं तो अचमभा किया फिर उनको पहचाना कि ये यिश्यू के साथ रहे हैं और उस मनुष्य को जो अच्छा हुआ था उनके साथ खड़े देखकर वे विरोध में कुछ ना कह सके परन्तु उन्हें सभा के बाहर जाने की आग्या देकर वे आपस में विचार करने लगे कि हम इन मनुष्यों के साथ क्या करें क्योंकि ये अरुश्यलेम के सब रहने वालों पर प्रगट है कि इनके द्वारा एक प्रसिद्ध चिन दिखाया गया है और हम उसका इ और चितौनी देकर यह कहा कि इश्यू के नाम से कुछ भी न बोलना और न सिखलाना परंतु पत्रस और यहन्ना ने उनको उतर दिया कि तुम ही न्याय करो कि क्या यह परमिश्यर के निकट भला है कि हम परमिश्यर की बात से बढ़कर तुम्हारी बात माने क्योंकि यह तो उन्हें दंड देने का कोई दाम नहीं मिला इसलिए कि जो घटना हुई थी उसके कारण सब लोग परमिश्यर की बढ़ाई करते थे क्योंकि वह मनुष जिस पर यह चंगा करने का चिन्ह दिखाया गया था चालिस वर्ष से अधिक आयू का था वे छूटकर अपने साथियों के पास आये और जो कुछ महायाजकों और पुरुनियों ने उनसे कहा था उनको सुना दिया यह सुनकर उन्होंने एकचित होकर उचे शब्द से परमेश्वर से कहा हे स्वामी तू वही है जिसने स्वर्ग और प्रत्वी और समुद्र और जो के लोगों ने क्यों व्यर्थ बाते सोची प्रभु और उसके मसी के विरोध में प्रत्वी के राजा खड़े हुए और हाकीम एक साथ इखटे हो गए क्योंकि सच मुछ तेरे सेवक यिश्यू के विरोध में जिसे तूने अभिशेक किया हेरोदेस और पुंतियूस पिलात अन्य जातियों और इस्राइलियों के साथ इस नगर में खटे हुए कि जो कुछ पहले से तेरी सामर्थ और मती से ठहरा था वही करें अब हे प्रभु उनकी धमकियों को देख और अपने दासों को यह वरदान दे कि तेरा वचन बड़े हियाव से सुनाएं और चंगा करने के लिए तु अपना हाथ बढ़ा कि चिन्न और अधभुत काम तेरे पवित्र सेवक इश्य के नाम से किये जाएं जब वे प्रार्तना कर चुके तुवे स्थान जहां वे इखटे थे हिल गया और वे सब पवित्रात्म से परिपोन हो गए और परमेशर का वचन हियाव से रहे और विश्वास करने वालों की मंडली एक चित और एक मन के थे यहां तक कि कोई भी अपनी संपत्ति अपनी नहीं कहता था परंतो सब कुछ साजेका था और प्रेरित बड़ी सामर्त से प्रभुईश्य के जी उठने की गवाही देते रहे और उन सब पर बड़ा अनु प्रेरितों के पाउं पर रखते थे और जैसी जिसे आवशकता होती थी उसकी अनुसार हर एक को बांट दिया करते थे और यूसुफ नाम कुपरुस का एक लेवी था जिसका नाम प्रेरितों ने बर नबा अर्थात शांती का पुत्र रखा था उसकी कुछ भूमी थी जिस से उसने बेचा और दाम के रुपिय लाकर प्रेरितों के पाउं पर रख दिये प्रेरितों के कामों का वर्णन पांचवा अध्याए और हनन्या नाम एक मनुष और उसकी पतनी सफीरा ने कुछ भूमी बेची और उसके दाम में से कुछ रख छोड़ा और यह बात उसकी प प्रेरितों के पाउं के आगे रख दिया परंतु पत्रस ने कहा हे हनन्या शेतान ने तेरे मन में यह बात क्यों डाली है कि तू पवित्रात्म से जूट बोले और भूमी के दाम में से कुछ रख छोड़े जब तक वह तेरे पास रही क्या तेरी न थी और जब बिक गई त तो क्या तेरे वश में न थी तू ने यह बात अपने मन में क्यों विचारी तू मनुश्यों से नहीं परंतु परमेश्वर से जूट बोला ये बातने सुनते ही हनन्या गिर पड़ा और प्रान छोड़ दिये और सब सुनने वालों पर बड़ा भै छा गया फिर जवानों न उठकर उसकी अर्थी बनाई और बाहर ले जाकर गाड़ दिया लगभग तीन घंटे के बाद उसकी पतनी जो कुछ हुआ था न जानकर भीतर आई तब पतरस ने उससे कहा मुझे बता क्या तुमने वे भूमी इतने ही में बेची थी उसने कहा हाँ इतने ही में पतरस ने उ और तुझे भी बाहर ले जाएंगे तब है तुरंत उसके पाउं पर गिर पड़ी और प्रान छोड़ दिये और जवानों ने भीतर आकर उसे मरा पाया और बाहर ले जाकर उसके पती के पास गाड़ दिया और सारी कलीसिया पर और निन बातों के सब सुनने वालों पर बड़ा भै छा गया, और प्रेरतों के हाथों से बहुत चिन्ध और अद्भुत काम लोगों के बीच में दिखाये जाते थे, और वे सब एक चित होकर सुलेमान के ओसारे में इखटे हुआ करते थे, परंतु औरो में से किसी को यह याव न होता था कि उन में जा मिले, तो भी लोग उनकी बड़ाई करते थे, और विश्वास करने वाले भोतेरे पुरुष और स्त्रियां प्रभु की कलीसिया में और भी अधिक आकर मिलते रहे, यहां तक कि लोग बिमारों को सडकों पर ला लाकर खाटो और खटोनों पर लिटा देते थे, कि जब पतरस आए, तो उसकी छाया ही उन में से किसी पर पढ़ जाए, और एरिश्लेम के आसपास के नगरों से भी बहुत लोग बिमारों और अशुद आत्माओं के सताई हों को ला लाकर इखटे होते थे, और सब अच्छे कर दिये जा परंतु रात को प्रभू के एक स्वर्दूत ने बंदी ग्रह के द्वार खोल कर उन्हें बाहर लाकर कहा, कि जाओ, मंदिर में खड़े होकर, इस जीवन की सब बातें लोगों को सुनाओ, वे यह सुनकर भोर होते ही मंदिर में जाकर उपदेश देने लगे, परंतु महाया परंतु प्यादों ने वहां पहुचकर उन्हें बंदी ग्रह में न पाया, और लोट कर संदेश दिया, कि हमने बंदी ग्रह को बड़ी चौक्षी से बंद किया हुआ, और पहरे वालों को बाहर द्वारों पर खड़े हुए पाया, परंतु जब खोला, तो भीतर कोई न मि जब मंदिर के सरदार और महायाजकों ने ये बाते सुनी, तो उनके विशह में भारी चिंता में पड़ गए, कि यह क्या हुआ चाहता है, इतने में किसी ने आकर उन्हें बताया, कि देखो, जिन्हें तुमने बंदी ग्रह में बंद रखा था, वे मनुष्य मंदिर में जाकर उन्हें ले आया, परन्तु बर्बस नहीं, क्योंकि वे लोगों से डरते थे, कि हमें पत्तरवा न करें, उन्होंने उन्हें फिर लाकर महासभा के सामने खड़ा कर दिया, और महायाजक ने उनसे पूछा, क्या हमने तुम्हें चिता कर आग्या न दी थी, कि तुम इ सारे यरुशलेम को अपने उपदेश से भर दिया है, और उस व्यक्ति का लहू हमारे गर्दन पर लाना चाहते हो, तब पत्रस और और प्रेरतों ने उत्तर दिया, कि मनुश्यों की आग्या से बढ़कर परमेश्वर की आग्या का पालन करना ही करतव्य कर्म है, हमारे हैने हाथ से सरवोच कर दिया, कि वह इसराइलियों को मन फिराओ की शक्ति और पापों की ख्षमा प्रदान करें, और हम इन बातों के गवाँ हैं, और पवित्रात्मा भी जिसे परमेश्वर ने उन्हें दिया है, जो उसकी आग्या मानते हैं, यह सुनकर वे जल गए और उ उसने कहा, हे इसराइलियों, जो कुछ इन मनिश्यों से किया चाहते हो, सोच समझ के करना, क्योंकि इन दिनों से पहले, थीउदास यह कहता हुआ उठा, कि मैं भी कुछ हूँ, और कोई चार सो मनिश उसके साथ हो लिए, परंतु वह मारा गया, और जितने लोग उसे मानते थे, सब तितर बितर हुए, और मिट गए, उसके बाद नाम लिखाई की दिनों में, यहुदा गलीली उठा, और कुछ लोग अपनी ओर कर लिए, वह भी नाश हो गया, और जितने लोग उसे मानते थे, सब तितर बितर हो गए, इसलिए अब मैं तुम से कहता हूँ, इन कुछ काम न रखो, क्योंकि यदि यह धर्म या काम मनुश्यों की ओर से हो, तब तो मिट जाएगा, परंतु यदि परमेश्वर की ओर से है, तो तुम उन्हें कदापी मिटा न सकोगे, कहीं ऐसा ना हो, कि तुम परमेश्वर से भी लड़ने वाले ठहरो, तब उन्होंने उसकी बात मान ली, और प्रेरितों को बुला कर पिटवाया, और यह आग्या दे कर छोड़ दिया, कि इश्यू के नाम से फिर बातें न करना, वे इस बात से आनंदित होकर महासभा के सामने से चले गए, कि हम उसके नाम के लिए निरादर होने के योगी तो ठहरे, और प्र कुड़कुडाने लगे, कि प्रति दिन की सेवकाई में हमारी विध्वाओं की सुधी नहीं ली जाती, तब उन बारहों ने चेलों की मंडली को अपने पास बुला कर कहा, यह ठीक नहीं कि हम परमेशर का वचन छोड़कर खिलाने पिलानी की सेवा में रहें, इसलिए हे भ प्रातना में और वचन की सेवा में लगे रहेंगे, यह बात सारी मंडली को अच्छी लगी, और उन्होंने स्तिफनुस नाम एक पुरुष को जो विश्वास और पवित आत्मा से परिपोण था, और फिलिप्पुस, और प्रुखुरुस, और निकानोर, और तीमोन, और प रखे, और परमेशर का वचन फैलता गया, और यह रिशलेम में चेलों की गिंती बहुत बढ़ती गई, और याजकों का एक बड़ा समाज इस मत के आधीन हो गया, स्तिफनुस अनुग्रह और सामत से परिपूर्ण होकर, लोगों में बड़े-बड़े अद्भुत काम और चिन्ह दिखाया करता था, तब उस आराध नालाए में से, जो लिबिर्टीनों की कहलाती थी, और कुरेनी, और सिकंदरिया, और किली किया, और एशिया के लोगों में से, कई एक उठकर, स्तिफनुस से वाद विवात करने लगे, परंतु उस ग्यान और उस आत्मा का, जिस से वह बातें करता था, वे सामना न कर सके, इस पर उन्होंने कई लोगों को भारा जो कहने लगे, कि हमने इसको मूसा और परमेशर के विरोध में निंदा की बातें कहते सुना है, और लोगों और प्राचीनों और शास्त्रियों को भढ़का कर चढ़ा आए, और उसे पकड सुना है, कि यही इश्यू नास्त्री इस जगह को ढ़ा देगा, और उन रीतों को बदल डालेगा, जो मूसा ने हमें सौपी हैं, तब सब लोगों ने जो सभा में बैटे थे, उसकी और ताक कर, उसका मुखळा, स्वर्ग दूत कासा देखा, प्रेरितों के कामों का वर्ण सात्वां अध्याए बसा, और उसके पिता के मृत्यू के बाद परमेश्वन ने उसको वहां से इस देश में लाकर बसाया, जिसमें अब तुम बसते हो, और उसको कुछ मिरास बरन पैर रखने भर की भी उसमें जगह न दी, परन तु प्रतिग्या की, कि मैं यह देश तेरे और तेरे बाद ते और वे उन्हें दास बनाएंगे, और चार सो वर्ष तक दुख देंगे, फिर परमेश्वन ने कहा, जिस जाती के वे दास होंगे, उसको मैं दंड दूँगा, और इसके बाद में निकल कर इसी जगह मेरी सेवा करेंगे, और उसने उससे खतने की वाचा बांधी, और इसी देशा में इसहाक उससे उत्पन हुआ, और आठवे दिन उसका खतना किया गया, और इसहाक से याकूब, और याकूब से बारह कुल पती उत्पन हुए, और कुल पतियों ने यूसुफ से ड़ा करके, उससे मिसर देश जाने वालों के हाथ बेचा, परंतु परमेशर उसके साथ था, और उसे उसके सब कलेशों से छुडा कर, मिसर के राजा फिरोन के आगे अनुग्रह और बुद्धी दी, और उसने उसे मिसर पर और अपने सारे घर पर हाकिम ठहराया, तब मिसर और कनान के सारे देश में अकाल पड़ा, जिस से भारी कलेश वा और हमारे बाप द दादों को अन्न नहीं मिलता था, परंतु याकूब ने यह सुनकर कि मिसर में अनाज है, हमारे बाप दादों को पहली बार भेजा, और दूसरी बार यूसुफ अपने भाईयों पर प्रगट हो गया, और यूसुफ की जाती फिरोन को मालूम हो गई, तब यूसुफ ने अ मर गए, और वे शिकिम में पहुचाए जाकर उस कबर में रखे गए, जिसे इबराहीम ने चांदी दे कर शिकिम में हमोर की संतान से मोल लिया था, परंतु जब उस प्रतिग्या के पूरे होने का समय निकट आया, जो परमेश्वर ने इबराहीम से की थी, तो मिसर में वे लोग बढ़ गए और बहुत हो गए, जब तक कि मिसर में दूसर राजा नहुआ जो यूसुफ को नहीं जानता था, उसने हमारी जाती से चतुराई करके हमारे बाप दादों के साथ यहां तक कुव युवहार किया कि उन्हें अपने बालकों को फेक देना पड़ा की वे ज दिया गया, तो फिरॉन की बेटी ने उसे उठा लिया और अपना पुत्र करके पाला, और मुसा को मिसरियों की सारी विद्या पढ़ाई गई और वह बातों और कामों में सामर्ती था, जब वह चालीस वर्ष का हुआ, तो उसके मन में आया कि मैं अपने इसराइली भाईयो से भेट करूं, और उसने एक व्यक्ति पर अन्याय होते देख कर उससे बचाया, और मिसरी को मार कर सताय हुए का पल्टा लिया, उसने सोचा कि मेरे भाई समझेंगे कि परमेश्वर मेरे हाथों से उनका उध्धार करेगा, परंतु उन्होंने न समझा, दूसरे दिन जब आपस में लड़ रहे थे, तो वेह वहां आ निकला, और यह कहके उन्हें मेल करने के लिए समझाया, कि हे पुर्शो, तुम तो भाई भाई हो, एक दूसरे पर क्यों अन्याय करते हो, परंतु जो अपने पडोसी पर अन्याय कर रहा था, उसने उसे यह कहकर हटा दिया, कि जिस रीती से तुने कल मिस्री को मार डाला, मुझे भी मार डालना चाहता है, यह बात सुनकर मुसा भागा, और मिद्यान देश में परदेशी होकर रहने लगा, और वहां उसके दो पुत्र उत्मन हुए, जब पूरे चालिस वर्श बीत गए, तो एक स्वर्ग दूत ने सी जलती वी जाली की ज्वाला में दर्शन दिया, मुसा ने उस दर्शन को देखकर अचंभा किया, और जब देखने के लिए पास गया, तो प्रभू का यह शब्द हुआ, कि मैं तेरे बाप दादों इब्राहीम, इसहाक और याकुब का परमिशन हूँ, तब तो मुसा कहां यहां तक कि उसे देखने का हियाओ ना रहा, तब प्रभू ने उससे कहा, अपने पाउं से जूती उतार ले, क्योंकि जिस जगह तू खड़ा है, वह पवित्र भूमी है, मैंने सचमुच अपने लोगों की दुर्दशा को जो मिसर में हैं देखी है, और उनकी आह और उनक रोना सुन लिया है, इसलिए उन्हें छुडाने के लिए उत्रा हूँ, अब आ, मैं तुझे मिसर में भेजूंगा, जिस मुसा को उन्होंने यह कहकर नकारा था, कि तुझे किसने हम पर हाकिम और न्याई ठहराया है, उसी को परमेश्वर ने हाकिम और छुडाने वाला ठह और चिन्ह दिखा दिखा कर उन्हें निकाल लाया, यह वही मुसा है, जिसने इस्राइलियों से कहा, कि परमेश्वर तुमारे भाईयों में से तुमारे लिए मुझ सा एक भविश्वक्ता उठाएगा, यह वही है, जिसने जंगल में कलिस्या के बीच, उस स्वर्गदूत क साथ सीने पहाड़ पर उस से बातें की, और हमारे बाप दादों के साथ था, उसी को जीवित वचन मिले कि हम तक पहुँचाए, परंटु हमारे बाप दादों ने उस की मानना न चाहा, बरन उसे हटा कर अपने मन मिसर की और फेरे, और हारून से कहा, हमारे लिए ऐसे उन दिनों में उन्होंने एक बच्छडा बनाकर उसकी मूरत के आगे बली चढ़ाया और अपने हाथों के कामों में मगन होने लगे, सो परमिश्वर ने मुहु मोड कर उन्हें छोड़ दिया कि आकाश गण पूजें जैसा भषड़ताओं की पुस्तक में लिखा है कि हे इस् अर्थात उन अकारों को जिन्हें तुमने दंडवत करने के लिए बनाया था, सो मैं तुम्हें बाबुल के परे ले जाकर बसाओंगा, साक्षी का तंबु जंगल में हमारे बापदादों के बीच में था, जैसा उसने ठहराया, जिसने मुसा से कहा कि जो आकर तुने देख जिन्हें परमेश्वर ने हमारे बापदादों के सामने से निकाल दिया और वह दावुत के समय तक रहा, उस पर परमेश्वर ने अनुग्रह किया, सो उसने बिंती की कि मैं याकूप के परमेश्वर के लिए निवास थान ठहराऊं, परंतु सुलिमान ने उसके लिए घर बनाया, परंतु परम परधान हाथ के बनाये घरों में नहीं रहता, जैसा कि भश्वर ने कहा कि प्रभु कहता है, स्वर्ग मेरा सिहासन और प्रत्वी मेरे पाउं तले की प्युड़ी है, मेरे लिए तुम किस प्रकार का घर बनाओगे, और मेरे विश्राम का कौन सा स्थ चान होगा, क्या ये सब वस्त्वें मेरे हाथ की बनाई नहीं? हे हठीले और मन और कान के खतना रहित लोगो, तुम सदा पवित्र आत्मा का सामना करते हो, जैसा तुम्हारे बाप दादे करते थे, वैसे ही तुम भी करते हो, भविश्व दक्ताओं में से किसको तुम्हार बाप दादों ने नहीं सताया, और उन्होंने उस धर्मी के आगमन का पूर्व काल से संदेश देने वालों को मार डाला, और अब तुम भी उसके पकड़वाने वाले और मार डालने वाले हुए, तुमने स्वर्दूतों के द्वारा ठराई हुए विस्ता तो पाई, परंत मनुष्य को परमेश्वर की दाहिनी और खड़ा देखकर कहा, देखो मैं स्वर्ग को खुला हुआ और मनुष्य की पुत्र को परमेश्वर की दाहिनी और खड़ा हुआ देखता हूँ, तब हुने बड़े शब्द से चिला कर कान बंद कर लिये, और एक चित होकर उस पर ज और वह यह कहकर प्रार्थना करता रहा, कि हे प्रभु यिश्यू, मेरी आत्मा को ग्रहन कर, फिर घुटने तेक कर उचे शब्द से पुकारा, हे प्रभु, यह पाप उन पर मत लगा, और यह कहकर सो गया, और शाउल उसके बध में सहमत था. प्रेदितों के कामों का वर्णन आठवा अध्याय, उसी दिन यरुशलेम की कलीसिया पर बड़ा उपद्र होने लगा, और प्रेदितों को छोड़ सब के सब यहूदिया और सामरिया देशों में तितर बितर हो गए, और भक्तों ने स्टिफनुस को कबर में रखा, और उसके बितर हुए थे, वे सुसमचार सुनाते हुए फिरे, और फिलिप्पुस सामरिया देशों में जाकर लोगों में मसी का परचार करने लगा, और जो बातें फिलिप्पुस ने कहीं, उन्हें लोगों ने सुनकर, और जो चिन्ह वह दिखाता था, उन्हें देख देख कर, एक चित होकर मन लगाया क्योंकि बहुतों में से अशुद आत्माएं बड़े शब्द से चिलाती हुई निकल गई और बहुत से जोले के मारे हुए और लंगले भी अच्छे किये गए और उस नगर में बड़ा आनंद हुआ। जो महान कहलाती है। उसने बहुत दिनों से उन्हें अपने टोने के कामों से चकित कर रखा था। इसलिए वे उसको बहुत मानते थे। परंतो जब उन्होंने फिलिप्पुस की प्रतीती की जो परमेश्वर के राज और इशु के नाम का सुसमचार सुनाता था तो लोग क्य पुरुष क्यास्त्री बप्तिस्मा लेने लगे। तक शमौन ने आप भी प्रतीती की और बप्तिस्मा लेकर फिलिप्पुस के साथ रहने लगा और चिन्न और बड़े-बड़े सामर्त के काम होते देखकर चकित होता था। जब प्रिड़तों ने जो यरुश्ले में थे स कि सामर्यों ने परमिश्वर का वचन मान लिया है तो पत्रस और यहन्ना को उनके पास भेजा और उन्होंने जाकर उनके लिए प्रार्थना की की पवित्रात्मा पाएं क्योंकि वह अब तक उन में से किसी पर न उत्रा था। उन्होंने तो केवल प्रभुईश्यू के ना कि यह अधिकार मुझे भी दो कि जिस किसी पर हात रखूं वह पवित्रात्मा पाएं पत्रस ने उससे कहा तेरे रुप्ये तेरे साथ नाश हों क्योंकि तुने परमिश्वर का दान रुप्यों से मोल लेने का विचार किया इस बात में ना तेरा हिस्सा है ना बाटा क्यों कि मैं देखता हूं कि तु पित्त किसी कड़वाहट और अधर्म के बंधन में पड़ा है शमौन ने उत्तर दिया कि तुम मेरे लिए प्रभू से प्रार्थन करो कि जो बाते तुमने कहीं उन में से कोई मुझ पर ना आ पड़े सोवे गवाही दे कर और प्रभू का वच्चन सुना कर यरुशलेम को लौट गए और सामरियों के बहुत गाउं में सुसमचार सुनाते गए फिर प्रभू के एक स्वर्गदूत ने फिलिप्पुस से कहा उठकर डखिन की और उस मार्ग पर जा जो यरुशलेम से अज्जा को जाता है और जंगल में हैं वह उठकर चल दिया और देखो कूश देश का एक मनुष्य आ रहा था जो खोजा और कूशियों की रानी कंदाके का मंत्री और खजान्ची था और भजन करने को यरुशलेम आया था और वह अपने रत पर बैठा हुआ था और ये शाया भुश भिश्दक्ता की पुस्तक पढ़ता हुआ लोटा जा रहा था तब आत्मा ने फिलिपुस से कहा निकट जाकर इस रत के साथ हो ले फिलिपुस ने उस ओर दोड़कर उससे यशाया भिश्दक्ता की पुस्तक पढ़ते हुए सुना और पूछा कि तू जो पढ़ रहा है क्य उससे समस्ता भी है। उसने कहा जब तक कोई मुझे न समझाए तुम मैं क्योकर समझू और उसने फिलिप्पुस से बिंती की की चड़कर मेरे पास बैठ। उसके समय के लोगों का वरणन कौन करेगा क्योंकि प्रत्विय से उसका प्राण उठाया जाता है। इस पर खोजे ने फिलिप्पुस से पूछा मैं तुछ से बिंती करता हूँ। यह बता कि भविश्दक्ता यह किस के विशय में कहता है अपने या किसी दूसरे के विशय मे तब फिलिप्पुस ने अपना मूँ खोला और इसी शास्त्र से आरंब करके उसे इश्यू का सुसमचार सुनाया। मार्ग में चलते चलते वे किसी जल की जगह पहुँचे तब खोजे ने कहा देख यहां जल है अब मुझे बप्तिस्मा लेने में क्या रोक है। फिलिप् परने की आग्या दी और फिलिप्पुस और खोजा दोनों जल में उतर पड़े और उसने उसे बप्तिस्मा दिया। जब वे जल में से निकल कर उपर आये तो प्रभु का आत्मा फिलिप्पुस को उठा ले गया सो खोजे ने उसे फिर न देखा और वे आनंद करता हुआ अपने मार्ग चला गया और फिलिप्पुस अश्दोद में आ निकला और जब तक कैसरिया में न पहुचा तब तक नगर नगर सुसमचार सुनाता गया। प्रेदितों के कामों का वर्णन नौमा अध्याय और शाउल जो अब तक प्रभु के चेलों को धमकाने और घात करन की धुन में था महायाजक के पास गया और उस से दमिश की आरात नालायों के नाम पर इस अभिप्राय की चिठिया मांगी कि क्या पुरुष क्यास्त्री जिन्हें वह इस पंध पर पाए उन्हें बांध कर यरुशले में ले आए परंतु चलते चलते जब वह दमिश के निक हे शाओल तू मुझे क्यों सताता है उसने पूछा हे प्रभू तू कौन है उसने कहा मैं येश्य हूँ जिससे तू सताता है परंतु अब उठकर नगर में जा और जो तुझे करना है वह तुझ से कहा जाएगा जो मनुश उसके साथ थे वे चुपचाप रहे गए क्योंकि शब्द सो सुनते थे परंतु किसी को देखते न थे तब शाओल भूमी पर से उठा परंतु जब आँखे खोली तो उससे कुछ दिखाई न दिया और वे उसका हाथ पकड़के दमिश्क में ले गए और वे तीन दिन तक न देख सका और न खाया और न पिया दमिश्क में ह हे हनन्या उसने कहा हाँ प्रभू तब प्रभू ने उससे कहा उठकर उस गली में जा जो सीधी कहलाती है और यहुदा के घर में शाओल नाम एक तार्शी को पूछ ले क्योंकि देख वेपरार्तना कर रहा है और उसने हनन्या नाम एक पुरुष को भीतर आते और अपने उ दरुषले में तेरे पवितर लोगों के साथ बड़ी बड़ी बुराईयां की हैं और यहां भी इसको महायाजुकों की ओर से अधिकार मिला है कि जो लोग तेरा नाम लेते हैं उन सब को बांध ले परंतु प्रभू ने उससे कहा कि तू चला जा क्योंकि यह तो अन्य जात पड़ेगा तब हनन्या उठकर उस घर में गया और उस पर अपना हाथ रख कर कहा हे भाई शाओल प्रभू अर्थात येश्यू जो उस रास्ते में जिससे तू आया तुझे दिखाई दिया था उसी ने मुझे भेजा है कि तू फिर दरश्टी पाए और पवितरात्म से प साथ रहा जो दमिश्क में थे और वह तुरंद आराद नायलयों में येश्यू का परचार करने लगा कि वह परमेश्वर का पुत्र है और सब सुनने वाले चकित होकर कहने लगे क्या यह वही व्यक्ति नहीं है जो यरुशले में उन्हें जो इस नाम को लेते थे नाश करत था और यहां भी इसलिए आया था कि उन्हें बांध कर महायाजगों के पास ले जाए परंतु शाओल और भी सामर्थी होता गया और इस बात का प्रमान दे दे कर कि मसीह यही है दमिश्क के रहने वाले यहूदियों का मुह बंद करता रहा जब बहुत दिन बीद गए तो यहूदियों ने मिलकर उसके मार डालने की युक्ति निकाली परंतु उनकी युक्ति शाओल को मालूम हो गई वे तो उसके मार डालने के लिए रात दिन फाटकों पर लगे रहे थे परंतु रात को उसके चेलों ने उसे लेकर टोकरे में बठाया और शहरपनापर से लटक यरुष्ले में पहुचकर उसने चेलों के साथ मिल जाने का उपाई किया, परंतु सब उससे डरते थे, क्योंकि उनको प्रतीती न होता था, कि वह भी चेला है, परंतु बर्नबा उससे अपने साथ प्रेजितों के पास ले जाकर उनसे कहा, कि इसने किस रीती से मार्ग में प आता जाता रहा और निधरक होकर प्रभु के नाम से प्रचार करता था और युनानी भाशा बोलने वाले यहुदियों के साथ बाच्चित और वाद विवाद करता था परंतुवे उसके मार डालने का यत्न करने लगे यह जानकर भाई उसे कैसरिया में ले आए और तरसुस को भेज दिया सो सारे यहुदिया और गलील और सामरिय में कलीसिया को चैन मिला और उसकी उन्नती होती गई और वह प्रभु के भै और पवित्रात्मा की शांती में चलती और बढ़ती जाती थी और ऐसा हुआ कि पत्रस हर जगह फिरता हुआ उन पवित्र लोगों के पास भी लुद्दा में रहते थे वहां उसे एनियास नाम जोले का मारा हुआ एक मनुश मिला जो आठ वर्ष से खाट पर पड़ा था पत्रस ने उससे कहा हे एनियास इश्य मसी तुझे चंगा करता है उठ अपना बिचोना बिचा तब वह तुरंत उठ खड़ा हुआ और लुद् वह बहुतेरे भले भले काम और दान किया करती थी उन्ही दिनों में वह बिमार होकर मर गई और उन्होंने उसे नहला कर अटारी पर रख दिया और इसलिए कि लुद्दा याफा के निकट था चेलों ने यह सुनकर कि पत्रस वहां हैं दो मनुश भेच कर उससे बिंती की कि हमारे पास आने में देर न कर तब पत्रस उठकर उनके साथ हो लिया और जब पहुँच गया तो वे उसे उस अटारी पर ले गए और सब विद्वाएं रोती हुई उसके पास आखडी हुई और जो कुरते और कपड़े दोरकास ने उनके साथ रहते हुए बनाए थे दिख कर उठ बैठी उसने हाथ दे कर उसे उठाया और पवित्र लोगों और विद्वाओं को बुला कर उसे जीवित और जागरत दिखा दिया यह बात सारे याफा में फैल गई और भहुतेरों ने प्रभु पर विश्वास किया और पत्रस याफा में शमौन नाम किसी चमले के सुबेधार था वे भक्त था और अपने सारे घराने समेत परमेशवर से डरता था और यहुदी लोगों को बहुत दान देता और बराबर परमेशवर से प्रारतना करता था उसने दिन के तीसरे पहर के निकट दर्शन में स्पष्ट रूप से देखा कि परमेशवर का एक मेरे पास भीतर आकर कहता है कि हे कुर्णलियूस उसने उसे ध्यान से देखा और डर कर कहा हे प्रभू क्या है उसने उससे कहा तेरी प्राथनाएं और तेरे दान स्मरण के लिए परमेश्वर के सामने पहुँचे हैं और अब याफा में मनुश भेच कर शमौन को जो पत्रस क कहलाता है बुलवाले वह शमौन चमले के धंदा करने वाले कि हाँ पाहुन है जिसका घर समुद्र के किनारे है जब वह स्वर्दू जिसने उससे बाते की थी चला गया तो उसने दो सेवक और जो उसके पास उपस्थित रहा करते थे उन में से एक भक्त सिपाही को बुलाय और उन्हें सब बातें बताकर याफ़ा को भेजा दूसरे दिन जब वे चलते चलते नगर के पास भूँचे तो दो पहर के निकट पत्रस कोठे फर प्रातना करने चढ़ा और उसे भूक लगी और कुछ खाना चाहता था परन्तु जब वे तयार कर रहे थे तो वे और उसने देखा कि आकाश खुल गया और एक पात्र बड़ी चादर के समान चारों कोनों से लटकता हुआ प्रत्वी की ओर उतर रहा है जिसमें प्रत्वी के सब प्रकार के चौपाए और रेंगने वाले जन्तु और आकाश के पक्षी थे और उसे एक ऐसा शब्द नहीं खाई है फिर दूसरी बार उसे शब्द सुनाई दिया कि जो कुछ परमेश्वन ने शुद्ध ठहराया है उसे तू अशुद्ध मत कहे तीन बार ऐसा ही हुआ तब तुरंत वह पात्र आकाश पर उठा लिया गया जब पत्रस अपने मन में दुब्धा कर रहा था कि यह दर्शन जो मैंने देखा क्या है तो देखो वे मनुष जिन्हें कुर्नली उसने भेजा था शमौन के घर का पता लगा कर देवडी पर आखड़े हुए और पकार कर पूशन लगे क्या शमौन जो पत्रस कहलाता है यहीं पाहुन है पत्रस तो उस दर्शन पर सोची रहा है तब पत्रस ने उतर कर उन मनुष्यों से कहा देखो जिसकी खोज तुम कर रहे हो वे मैं ही हूँ तुम्हारे आने का क्या कारण है उन्होंने कहा कुर्ने लियू सुबेदार जो धर्मी और परमिश्वर से डरने वाला और सारी यहुदी जाती में सुनामी मनुष है उसन उन्हें भीतर बुला कर उनकी पहुनाई की और दूसरे दिन वह उनके साथ गया और याफा के भाईयों में से कई उसके साथ हो लिये। दूसरे दिन वह कैसरिया में पहुँचे और कुर्नेलियूस अपने कुटुम्बियों और प्रिये मित्रों को इखटे करके उनकी तो कुरनेलियूस ने उससे भेट की और पाओं पढ़के प्रणाम किया परंतु पत्रस ने उसे उठा कर कहा खड़ा हो मैं भी तो मनुश्य हूँ और उसके साथ बाचित करता हुआ भीतर गया और बहुत से लोगों को घटे देखकर उनसे कहा तुम जानते हो कि अन्यजाती क संगत्ती करना या उसके यहां जाना यहूदी के लिए अधर्म है परंतु परमेश्वर ने मुझे बताया है कि किसी मनुश को अपवित्र या अशुध ना कहूँ इसलिए मैं जब बुलाया गया तो बिना कुछ कहे चला आया अब मैं पूस्ता हूँ कि मुझे किस काम के ल मेरे सामने आखडा हुआ और कहने लगा हे कुरनेलियूस तेरी प्रार्तना सुन ली गई और तेरे दान परमेश्वर के सामने समरण किये गए हैं इसलिए किसी को याफा भेज कर शमौन को जो पत्रस कहलाता है बुला वह समुद्र के किनारे शमौन चमले के धंदा करने वा परमेश्वर ने तुछ से कहा है उसे सुने तब पत्रस ने मुह खोल कर कहा अब मुझे निश्चे हुआ कि परमेश्वर किसी का पक्ष नहीं करता बरन हर जाती में जो उससे डरता और धर्म के काम करता है वह उसे भाता है जो वचन उसने इस्राइलियों के पास भेजा जो सब का प्रभू है शांती का सुसमचार सुनाया वह बात तुम जानते हो जो यहन्ना के बबतिस्मा के प्रचार के बाद गलील से आरम करके सारे यहुदियां में फैल गई कि परमेश्वर ने किस रीती से यिश्व नासरी को पवितरात्मा और सामर्थ से अभिशेक किया वे भलाई करता और सब को जो शेतान के सताहि हुए थे अच्छा करता फिरा क्योंकि परमेश्वर उसके साथ था और हम उन सब कामों के गवाँ हैं जो उसने यहुदिया के देश और यरुशले में भी किये और उन्होंने उसे काठ पर लटका कर मार डाला उसको परमेश्व परमेश्वर ने पहले से चुन लिया था अर्थात हम को जिन्होंने उसके मरे हुँँ में से जी उठने के बाद उसके साथ खाया पिया और उसने हमें आग्या दी कि लोगों में प्रचार करो और गवाही दो कि यह वही है जिसे परमेश्वर ने जीवतों और मरे हुँँ क पत्रस ये बाते कही रहा था कि पवित्रात्मा वचन के सब सुनने वालों पर उतर आया और जितने खतना किये हुए विश्वासी पत्रस के साथ आये थे, वे सब चकित हुए कि अन्ने जातियों पर भी पवित्रात्मा का दान उंडेला गया है क्योंकि उन्होंने उन्हें भाती-भाती की भाशा बोलते और परमेश्वर की बढ़ाई करते सुना। इस पर पत्रस ने कहा क्या कोई जल की रोक कर सकता है कि ये बबतिस्मा ना पाएं जिन्होंने हमारी नाई पवित्रात्मा पाया है। और उसने आग्या दी कि उन्हें ये प्रेश्य मसी के नाम में बबतिस्मा दिया जाए तब उन्होंने उससे बिंती की कि कुछ दिन हमारे साथ रहे। प्रेधितों के कामों का वर्णन ग्यारवा अध्याय। और प्रेधितों और भाईयों ने जो यहूदिया में थे सुना कि अन्य जातियों ने भी आया तो खतना किये हुए लोग उससे वाद विवाद करने लगे कि तुने खतना रहित लोगों के यहां जाकर उनके साथ खाया। तब पतरस ने उन्हें आरम से क्रमा नुसार कह सुनाया कि मैं याफा नगर में प्रार्तना कर रहा था और बेसुध होकर एक दर्शन देखा कि एक पात्र बड़ी चादर के समान चारों कोनों से लटकाया हुआ आकाश से उतर कर मेरे पास आया। जब मैंने उस पर ध्यान किया तो प्रत्वी के चौपाए और बन पश्यू और रेंगने वाले जन्तु और आकाश के पक्षी देखे। और यह शब्द भी सुना कि हे पत्रस उठ मार और खा। मैंने कहा नहीं प्रभू नहीं क्योंकि कोई अपवित्र या अशुद्ध वस्तु मेरे मुह में कभी नहीं गई। इसके उत्तर में अकाश से दूसरी बार शब्द हुआ कि जो कुछ परमेश्वर ने शुद्ध ठहराया है उससे अशुद्ध मत क तीन बार ऐसा ही हुआ तब सब कुछ फिर अकाश पर खीच लिया गया और देखो तुरम तीन मनुष्य जो कैसरिया से मेरे पास भेजे गए थे उस घर पर जिसमें हम थे आखड़े हुए तब आत्मा ने मुझ से उनके साथ बे खटके हो लेने को कहा और ये छै भाई भी म मेरे साथ हो लिये और हम उस मनुष्य के घर में गए और उसने बताया कि मैंने एक स्वरगदूत को अपने घर में खड़ा देखा जिसने मुझ से कहा कि याफा में मनुष्य भेज कर शमौन को जो पत्रस कहलाता है बुलवा ले वह तुम से ऐसी बातें कहेगा जिनके द्व से आरंभ में हम पर उत्रा था तब मुझे प्रभू का वहवचन स्मरन आया जो उसने कहा कि योहन्ना ने तो पानी से बप्तिस्मा दिया परंतु तुम पवित्रात्म से बप्तिस्मा पाओगे सो जबकि परमेश्वर ने उन्हें भी वही दान दिया जो हमें प्रभू इश्य मसी पर विश्वास करने से मिला था तो मैं कौन था जो परमेश्वर को रोक सकता यह सुनकर वे चुप रहे और परमेश्वर की बढाई करके कहने लगे तब तो परमेश्वर ने अन्यजाति सो जो लोग उस क्लेश के मारे जो स्तिफनुस के कारण पड़ा था तितर बितर हो गए थे वे फिरते फिरते फीनीके और कुपरुस और अन्ताकिया में पहुंचे परनतु यहूदियों को छोड किसी और को वचन न सुनाते थे परनतु उन में से कितने कुपरुसी और कुर जो अन्ताकिया में आकर युनानियों को भी प्रभु इश्यू के सुसमचार की बातने सुनाने लगे और प्रभु का हाथ उन पर था और बहुत लोग विश्वास करके प्रभु की ओर फिरे तब उनकी चर्चा यरुशलेम की कलिस्या के सुनने में आई और उन्होंने को अन्ताकिया भेजा वह वहाँ पहुचकर और परमेशर के अनुग्रह को देखकर आनंदित हुआ और सब को उपदेश दिया कि तन मन लगा कर प्रभु से लिप्टर हो क्योंकि वह एक भला मनुश्य था और पवित्रात्मा और विश्वास से परिपून था और और भहुत से लोग प्रभु में आ मिले तब वह शाओल को ढूनने के लिए तरसुस को चला गया और जब उससे मिला तो उससे अन्ताकिया मिलाया और ऐसा हुआ कि वे एक वर्ष तक कलिस्या के साथ मिलते और बहुत लोगों को उपदेश देते रहे और चेले सबसे पहले अन्ताकिया में आये उन में से अग्बुस नाम एक में खड़े होकर आत्मा की प्रेणना से यह बताया कि सारे जगत में बड़ा अकाल पड़ेगा और वह अकाल क्लोदियूस के समय में पड़ा तब चेलों ने ठहराया कि हर एक अपनी अपनी पूंजी के अनुसार यहूदिया में रहन वाले भाईयों की सेवा के लिए कुछ भेजे और उन्होंने ऐसा ही किया और बर्नबास और शाओल के हाथ राचीनों के पास कुछ भेज दिया प्रेरितों के कामों का वर्णन बारवा अध्याए उस समय हिरुदेस राजा ने कलीसिया के कई एक व्यक्तियों को दुख देन वे दिन अकमीरी रोटी के दिन थे और उसने उसे पकड़ के बंदी ग्रह में डाला और रखवाली के लिए चार-चार सिपाईयों के चार पहरों में रखा इस मंसा से कि फसह के बाद उसे लोगों के सामने लाए तो बंदी ग्रह में पतरस के रखवाली हो रही थी परंतु दो सिपाहियों के बीच में सो रहा था और पहरुए द्वार पर बंदी ग्रह के रखवाली कर रहे थे तो देखो प्रभु का एक स्वर्गदूत आखड़ा हुआ और उस कोठरी में जोती चमकी और उसने पतरस की पसली पर हात मार के उसे जगाया और कहा उठ फुर्ती कर और उसके हाथों से जंजीरे खुल कर गिर पढी तब स्वर्गदूत ने उससे कहा कमर बांध और अपने जूते पहिन ले उसने वैसा ही किया फिर उसने उससे कहा अपना वस्तर पहिन कर मेरे पीछे हो ले वह निकल कर उसके पीछे हो लिया परन तु यह ना जानता था कि जो कुछ स्वर्दूत कर रहा है, वे सचमुच है, परन यह समझा कि मैं दर्शन देख रहा हूँ, तब वे पहले और दूसरे पहरे से निकल कर उस लोहे के फाटक पर पहुँचे, जो नगर की ओर है, वे उनके लिए आप से आप खुल गया, और वे निकल कर एक ही गली होकर इतने में स्वर्दूत उसे छोड़ कर चला गया, तब पतरस ने सचेद होकर कहा, अब मैंने सच जान लिया कि प्रभू ने अपना स्वर्दूत भेज कर मुझे हिरुदेश के हाथ से छोड़ा लिया, और यहुदियों की सारी आशा तोड़ दी, और यह सोचकर वे उस यहन की माता मरियम के घर आया, जो मरकुस कहलाता है, वहां बहुत लोग इखटे होकर प्रात्ना कर रहे थे, जब उसने फाटक की खड़की खड़कटाई, तो रूदे नाम एक दासी सुनने को आई, और पतरस का शब्द पहचान कर उसने आनंद के मारे फाटक न खोला, वह दरता से बोली की ऐसा ही है, तब उन्होंने कहा उसका स्वर्ग दूत होगा, परंतु पतरस खटखटाता ही रहा, सो उन्होंने खड़की खोली और उसे देखकर चकित हो गए, तब उसने उन्हें हाथ से सैन किया की चुप रहें, और उनको बताया की प्रभू किस रीती से मुझे बंदिग्रह से निकाल लाया है, फिर कहा कि याकूब और भाईयों को यह बात कह देना, तब निकल कर दूसरी जगह चला गया, भोर को सिपाहियों में बड़ी हलचल होने लगी कि पतरस क्या हुआ, जब हिरोदेश ने उसकी खोच की और न पाया, तो पहरों की ज जहुदिया को छोड़ कर कैसरिया में जा रहा, और वे सूर और सैदा के लोगों से बहुत अप्रसंद था, सो वे एक चित होकर उसके पास आए, और बलास्तुस को जो राजा का एक कर्मचारी था, मना कर मेल करना चाहा, क्योंकि राजा के देश से उनके देश का पालन होता था, और ठेराय हुए दिन हेरुदेश राजवस्तर पहन कर सिहासन पर बैठा और उनको व्याख्यान देने लगा, और लोग पुकार उठे कि यह तो मनुष्का नहीं परमेश्वर का शब्द है, उसी क्षण प्रभु के एक स्वर्गदूत ने तुरंत उसे मारा, क्य क्योंकि उसने परमेश्वर की महिमा न की और वे कीड़े पढ़के मर गया, परंतु परमेश्वर का वचन बढ़ता और फैलता गया, जब बर्नबास और शाओल अपनी सेवा पूरी कर चुके, तो यहन्ना को जो मर्कुस कहलाता है, साथ लेकर यरुशलेम से लोटे, प्रे की उस कुरेनी और देश की चोथाई के राजा हिरुदेस का, दूद भाई, मनाहेम और शाओल, जब वे उपवास सही त्रभु की उपासना कर रहे थे, तो पवित्रात्मा ने कहा, मेरे निमित बर्नबास और शाओल को उस काम के लिए अलग करो, जिस के लिए मैंने उन्हे बुलाया है, तब उन्होंने उपवास और प्रात्ना करके और उन पर हाथ रखकर उन्हें विदा किया, सुवे पवित्रात्मा के भेजे हुए सिलूकिया को गए, और वहां से जहाच पर चड़कर कुप्रुस को चले, और सलमीस में पहुँचकर परमेशर का वचन यहोदि वह सिर्गियूस पॉलूस सूबे के साथ था, जो बुधिमान पुरुष था, उसने बर्नबास और शाउल को अपने पास बुलाकर परमेशर का वचन सुनना चाहा, परंतु इलिमास टोने ने, क्योंकि यही उसके नाम का अर्थ है, उनका सामना करके सूबे को विश्वास क करने से रोकना चाहा, तब शाउल ने जिसका नाम पॉलूस भी है, पवित रात्मा से परिपूर्ण हो उसकी ओर टक्टकी लगा कर था, हे सारे कपट और सब चतुराई से भरे हुए शातान की संतान, सकल धर्म के बैरी, क्या तु प्रभू के सीधे मार्गों को तेढ़ा कर और वे इधर उधर टटोलने लगा, ताकि कोई उसका हाथ पकड़ के ले चले, तब सूबे ने जो हुआ था देखकर और प्रभू के उपदेश से चकित होकर विश्वास किया, पॉलूस और उसके साथी पाफुस से जहाच खोल कर पंफूलिया के पिरगा में आए, और यो अवस्था और भर्षदत्ताओं की पुस्तक से पढ़ने के बाद, सभा के सरदारों ने उनके पास खहला भेजा, कि हे भाईयो, यदि लोगों के उपदेश के लिए तुम्हारे मन में कोई बात हो, तो कहो। तब पॉलूस ने खड़े होकर और हाथ से सैन करके कहा, हे इसर काईली लोगों के परमेश्वर ने हमारे बाप दादों को चुन लिया, और जब ये लोग मिसर देश में परदेशी होकर रहते थे, तो उनकी उन्नती की और बलवंत भुजा से निकाल लाया, और वह कोई चालीस वर्ष तक जंगल में उनकी सहता रहा, और कनान देश में सा जातियों का नाश करके उनका देश कोई साहे चार सो वर्ष में इनकी मिरास में कर दिया, इसके बाद उसने सामुएल भशगता तक उन में न्याही ठहराए, उसके बाद उन्होंने एक राजा मांगा, तब परमेश्वन ने चालीस वर्ष के लिए विन्यामीन के गोतर में स एक मनुष अर्थात हीश के पुत्र शाओल को उन पर राजा ठहराया, फिर उसे अलग करके दाओद को उनका राजा बनाया, जिसके विशय में उसने गवाही दी कि मुझे एक मनुष इश्य का पुत्र दाओद मेरे मन के अनुसार मिल गया है, वही मेरी सारी इच्छा पू आने से पहले युहना ने सब इसरालियों को मन फिराओ के बप्तिस्मा का परचार किया, और जब युहना अपना दौर पूरा करने पर था, तो उसने कहा, तुम मुझे क्या समझते हो, मैं वह नहीं, वरन देखो, मेरे बाद एक आने वाला है, जिसके पाओं की जूती मैं खोलने के योग्य नहीं, हे भाईयो, तुम जो इबराहिम की संतान हो, और तुम जो परमेश्वर से डरते हो, तुमारे पास इस उद्धार का वच्चन भेजा गया है, क्योंकि यरुशलेम के रहने वालों और उनके सरदारों ने ना उसे पहचाना, और ना भष्दक्ताओ की बातें समझी, जो हर सब्त के दिन पढ़ी जाती हैं, इसलिए उसे दोशी ठहरा कर उनको पूरा किया, उन्होंने मार डालने के योग्य कोई दोश उसमें न पाया, तो भी पिलातु से बिंती की, कि वह मार डाला जाए, और जब उन्होंने उसके विशे में लिखी हुई की सब बातें पूरी की, तो उसे क्रूस पर से उतार कर कबर में रखा, प्रन्तु परमेश्वन ने उसे मरे हुँ में सिजलाया, और वह उन्हें जो उसके साथ गलील से यरुशलेम आये थे, बहुत दिनों तक दिखाई देता रहा, लोगों के सामने अब वे ही उसके गवा हैं, और हम तुम्हें उस प्रतिग्या के विशय में, जो बाप दादों से की गई थी, यह सुसमचार सुनाते हैं, कि परमेश्वन ने ईश्व को जिला कर वही प्रतिग्या हमारी संतान के लिए पूरी की, जैसा दूसरे भजन में भी लिखा है, कि तू मेरा पुत्र है, आ और अचल क्रपा तुम पर करूंगा, इसलिए उसने एक और भजन में भी कहा है, कि तू अपने पवित्र जन को सडने न देगा, क्योंकि दाउद तो परमेश्वर की इच्छा के अनुसार अपने समय में सेवा करके सो गया, और अपने बाप दादों में जा मिला, और सड भ जाता है, और जिन बातों से तुम मुसा की विवस्था के द्वारा निर्दोश नहीं ठहर सकते थे, उन्हीं सबसे हर एक विश्वास करने वाला उसके द्वारा निर्दोश ठहरता है, इसलिए चौकस रहो, ऐसा नहो कि जो भषदक्ताओं की पुस्तक में आया है, तुम प कि यदि कोई तुम से उसकी चर्चा करे, तो तुम कभी प्रतीती न करोगे। उनके बाहर निकलते समय लोग उससे बिंती करने लगे, कि अगले सब्द के दिन हमें ये बातें फिर सुनाई जाएं, और जब सभा उठ गई, तो यहूदियों और यहूदी मत ने आई हुए भक्तों में से बहुतेरे पॉलूस और बर्नबास के पीछे हो लिए, और उन्होंने उनसे बातने करके समझाया कि परमेश्वर के अनुग्रह में बने रहो। परन्तु जब कि तुम उसे दूर करते हो और अपने को अनन्त जीवन की योग्य नहीं ठहराते, तो देखो हम अन्यजातियों की ओर फिरते हैं, क्योंकि प्रभू ने हमें यह आग्या दी है, कि मैंने तुझे अन्यजातियों के लिए जोती ठहराया है, ताकि तु का वच्चन उस सारे देश में फैले लगा, परंतु यहुदियों ने भक्त और कुलीन स्त्रियों को और नगर के बड़े लोगों को उसकाया, और पॉलूस और बर्नबास पर उपद्रा करवा कर उन्हें अपने सिवानों से निकाल दिया, तब वे उनके सामने अपने पाउ की धूल जाड़कर एकुनियूम को गए और चेले आनन से और पवित्रात्म से परिपूर्न होते रहे, प्रेजितों के कामों का वर्णन चवदू अध्याए, एकुनियूम में ऐसा हुआ कि वे यहुदियों की आरात नालाय में साथ साथ गए, और ऐसी बातें की, कि यहुदियों और युनानियों दोनों में से भहुतों ने विश्वास किया, परंतु नम मानने वाले यहुदियों ने अन्यजातियों के मन भाईयों के विरोध में उसकाए और बिगार कर दिया, और वे बहुत दिन तक वहां रहे और प्रभू के भरोसे पर हियाओ से बाते करते थे और वे उनके हाथों से चिन्न और अदभुत काम करवा कर अपने अनुग्रह के वचन पर गवाही देता था परंतु नगर के लोगों में फूट पड़ गई थी इस से कितने तो यहुदियों की ओर और कितने फ्रेरतों की ओर हो गए परंतु जब अन्य जाती और में भाग गए और वहां सुसमचार सुनाने लगे लुस्तरा में एक मनुष्य बैठा था जो पाओं का निर्बल था वह जन्म ही से लंगला था और कभी न चला था वह पौलुस को बाते करते सुन रहा था और इसने उसकी ओर टक्टकी लगा कर देखा कि इसको चंगा हो जा है काम देखकर लुकाउनिया की भाशा में उचे शब्द से कहा देवता मनुष्यों के रूप में होकर हमारे पास उतराए हैं और उन्होंने बरनबास को जियूस और पौलुस को हिरमेस कहा क्योंकि यह बाते करने में मुख्य था और जियूस के उस मंदिर का पुजारी जो अपने कपड़े फाले और भीड में लपक गए और पुकार कर कहने लगे हे लोगो तुम क्या करते हो हम भी तो तुमारे समान दुख सुक भोगी मनुष्य हैं और तुम्हें सुसमचार सुनाते हैं कि तुम इन व्यर्थ वस्त्वों से अलग होकर जीवते परमेश्वर की और फिरो जिसने स्वर्ग और प्रत्वी और समुद्र और जो कुछ उन में हैं बनाया उसने बीते समयों में सब जातियों को अपने अपने मारगों में चलने दिया तो भी उसने अपने आपको बे गवाह न छोड़ा किन्तु वह भलाई करता रहा और आकाश से वर्षा और फलवंत रितु दे कर तुम्हारे मन को भोजन और आनंद से भरता रहा यह कहकर भी उन्होंने लोगों को कठिंता से रोका कि उनके लिए बलदान न करें परंतु कितने यहुदियों ने अंता किया और इकुनियूम से आकर लोगों को अपनी ओर कर लिया और पॉलुस को पत दूसरे दिन बरनबास के साथ दिर्वे को चला गया और वे उस नगर के लोगों को सुसमचार सुना कर और बहुत से चेले बना कर लुस्तरा और इकुनियूम और अंताकिया को लोटाए और चेलों के मन को स्थिर करते रहे और यह उपदेश देते थे कि विश्वास में बन चीन ठेराए और उपवास सहित प्राठना करके उन्हेप्रभू के हाथ सौपा जिस पर उन्होंने विश्वास किया था और पिसदिया से होते हुए वे पमफूलिया में पहुँचे और पिरगा में वचन सुनाकर अत्तलिया में आए और वहां से जहाच पर अन्ताकिया में आए जहां से वे उस काम के लिए जो उन्होंने पूरा किया था परमेश्वर के अनुग्रह पर सौपे गए थे वहां पहुचकर उन्होंने कलीसिया इखटी की और बताया कि परमेश्वर ने हमारे साथ होकर कैसे बड़े बड़े काम किये और अन्य जातियों के लिए विश्वास का द्वार खोल दिया और वे चेलों के साथ बहुत दिन तक रहे प्रेरितों के कामों का वर्णन पंद्रवा अध्याए फिर कितने लोग यहूदिया से आकर भाईयों को सिखाने लगे कि यदि मूसा के रीती पर तुमारा खतना ना हो तो तुम उध्धार नहीं पा सकते जब पौलूस और बर्नबास का उनसे बहुत जगला और वाद विवाद हुआ तो यह ठहराया गया कि पौलूस और बर्नबास और हम में से कितने और व्यक्ति इस बात के विश्य में यरुशलेम को प्रेरतों और प्राचीनों के पास जाएं सो मनली ने उन्हें कुछ दूर तक पहुँचाया और वे फीनिके और सामरिया से होते हुए अन्ने जातियों के मन फेरने का समचार सुनाते गए और सब भाईयों को बहुत आनंदित किया जब यरुशलेम में पहुँचे तो कलीसिया और प्रेरत और प्राचीन उन से आनंद के साथ मिले और उन्होंने बताया कि परमेश्वर ने उनके साथ होकर कैसे कैसे काम किये थे परंतु फरीसियों के पंथ में से जिन्होंने विश्वास किया था, उन में से कितनों ने उठकर कहा कि उन्हें खतना कराना और मुसा की विवस्था को मानने की आग्या देना चाहिए, तब प्रेरित और प्राचीन इस बात के विशे में विचार करने के लिए इखटे हुए, तब अतरस ने बहुत वाद विवाद के बाद खड़े होकर उनसे कहा, हे भाईयों, तुम जानते हो कि बहुत दिन हुए की परमेश्वर ने तुम में से मुझे चुन लिया, कि मेरे मुह से अन्य जाती सुसमचार का वचन सुनकर विश्वास करें, और मन के जाचने वाले परमेश्वर ने उनको भी हमारी नाई पवित्रात्मा दे कर उनकी गवाही दी, और विश्वास के द्वारा उनके मन शुद्ध करके हम में और उनमें कुछ भेद न रखा, तो अब तुम क्यों परमेश्वर की परिक्षा करते हो, कि चेलों की गर्दन पर ऐसा जुआ रख से उधर पाएंगे, उसी रीती से हम भी पाएंगे, तब सारी सभा चुपचाप होकर बर्नबास और पॉलुस की सुनने लगी, कि परमेश्वर ने उनके द्वारा अन्य जातियों में कैसे कैसे बढ़े चिन्न और अध्भुत काम दिखाए, जब वे चुप हुए, तो याक लोग बना लें, और इससे भुषड़ताओं की बाते मिलती हैं, जैसा लिखा है, कि इसके बाद मैं फिर आकर दाओत का गिरा हुआ डेरा उठाऊंगा, और उसके खंधरों को फिर बनाऊंगा, और उससे खड़ा करूंगा, इसलिए कि शेश मनुष अर्थात सब अन्य जा वही प्रभु कहता है, जो जगत की उत्पत्ती से इन बातों का समचार देता आया है, इसलिए मेरा विचार यह है, कि अन्य जातियों में से जो लोग परमेश्वर की ओर फिरते हैं, हम उन्हें दुख न दें, परन्तु उन्हें लिख भेजें, कि वे मूर्तों की अशुध और विविचार और गला घोटे हुँ के मांच से और लोहु से परे रहें, क्योंकि पुराने समय से नगर नगर मुसा की विवस्था के परचार करने वाले होते चले आये हैं, और वह हर सब्त के दिन आराद नालाय में पढ़ी जाती है, तब सारी कलीसिया सहित प्रेर्टों और प्राचीनों को अच्छा लगा कि अपने में से कई मनुश्यों को चुने, अर्थात यहूदा जो बरसब्बा कहलाता है, और सिलास को जो भाईयों में मुखिया थे, और उन्हें पौलूस और बरनबास के साथ अंताकिया को भेजें, और उनके हाथ यह लिक भेजा कि अ नमस्कार, हमने सुना है कि हम में से कितनों ने वहां जाकर तुम्हें अपनी बातों से घबरा दिया और तुम्हारे मन उलट दिये हैं, परंतु हमने उनको आग्या नहीं दी थी, इसलिए हमने एक चित्त होकर ठीक समझा कि चुने हुए मनुश्यों को अपने प्यारे बरन अरबास और पॉलुस के साथ तुमारे पास भेजें, ये तो ऐसे मनुश्यों हैं जिन्होंने अपने प्रान हमारे प्रभुई श्मस्य के नाम के लिए जोखिम में डाले हैं, और हमने यहुदा और सिलास को भेजा है, जो अपने मुँ से भी ये बातें कह देंगे, पवित और गला घोटे हुँँ के मास से और व्यभिचार से परे रहो, इन से परे रहो, तो तुम्हारा भला होगा, आगे शुभ। फिर वे विदा होकर अंताकिया में पहुँचे, और सभा को इखटी करके वे उन्हें पत्री दे दी, और वे पढ़कर उस उपदेश की बात से अ वे कुछ दिन रहकर भाईयों से शांती के साथ विदा हुए कि अपने भेजने वालों के पास जाएं, परंतु सिलास को वहां रहना अच्छा लगा, और पॉलूस और बर्नबास अंताकिया में रह गए और बहुत और लोगों के साथ प्रभु के वचन को उबदेश करते औ की कैसे हैं, तब बर्नबास न यहना को जो मरकुस कहलाता है साथ लेने का विचार किया, परंतु पॉलूस ने उसे जो पंफूलिया में उनसे अलग हो गया था, और काम पर उनके साथ न गया, साथ ले जाना अच्छा न समझा, सो ऐसा टंटा हुआ कि वे एक दूसरे से अल उग्रह पर सौपा जाकर वहां से चला गया, और कलिस्याओं को स्थिर करता हुआ, सूरिया और किल्किया से होते हुए निकला, प्रेरितों के कामों का वर्नन सोलवा अध्याय, फिर वह दिर्बे और लुस्तरा में भी गया, और देखो वहां तीमुथियूस नाम एक चेला जो किसी विश्वासी यहुदिनी का पुत्र था, परंतु उसका पिता युनानी था, वह लुस्तरा और इकुनियूम के भाईयों में सुनाम था, पौलुस ने चाहा कि यह मेरे साथ चले, और जो यहुदी लोग उन जगहों में थे, उनके कारण उसे लेकर उसका खतना किय क्योंकि वे सब जानते थे कि उसका पिता युनानी था, और नगर नगर जाते हुए वे उन विधियों को जो यरुशलेम के प्रेरतों और प्राचीनों ने ठहराई थी, मानने के लिए उन्हें पहुँचाते जाते थे, इस प्रकार कलीसिया विश्वास में स्थिर होती और वे फ्रूगिया और गल्तिया देशों में से होकर गए और पवितर आत्मा ने उन्हें एशिया में वचन सुनाने से मना किया, और नोंने मुसिया के निकट पहुचकर बितूनिया में जाना चाहा, परन्तु इश्यू के आत्मा ने उन्हें जाने न दिया, सो मुसिया से होकर वे तरुआस में आएं और पॉलुस ने रात को एक दर्शन देखा कि एक मकी दूनी पुरुष खड़ा हुआ उससे बिंती करके कहता है कि पार उतर कर मकी दुनिया में आ और हमारी सहायता कर उसके यह दर्शन देखते ही हमने तुरंट मकी दुनिया जाना चाहा यह समझ कर कि परमेश्वर ने हमें उन्हे सु समझार सुनाने के लिए बुलाया है सो तरुआस से जहाच खोल कर हम सीधे सुमात्रा के और दूसरे दिन निया पुलिस में आए वहां से हम फिलिप्पी में पहुँचे जो मकी दुनिया प्रांत का मुख्य नगर और रोमियों की बस् कर उन स्त्रियों से जो इखटी हुई थी बातें करने लगे और लुदिया नाम थुआ थीरा नगर की बैंजनी कपड़े बेचने वाली एक भक्त स्त्री सुनती थी और प्रभु ने उसका मन खोला ताकि पौलुस की बातों पर चित लगाए और जब उसने अपने घराने सम बप्तिस्मा लिया तो उसने बिंती की कि यदि तुम मुझे प्रभु की विश्वासनी समस्ते हो तो चल कर मेरे घर में रहो और वह हमें मना कर ले गई कि ये मनुश परम प्रधान परमेश्वर के दास हैं जो हमें उध्धार के मार की कथा सुनाते हैं वह बहुत दिन तक ऐसा ही करती रही परम्तु पौलुस दुखित हुआ और मोह फेर कर उस आत्मा से कहा मैं तुझे ईश्य मसी के नाम से आग्या देता हूं कि उस में से निकल जा और वह उसी घड़ी निकल गई जब उसके स्वामियों ने देखा कि हमारे कमाई की आशा जाती रही तो पौलुस और सिलास को पकड़के चौक में प्रधानों के पास खीच ले गए और उन्हें फौसदारी के हाकिमों के पास ले जाकर कहा ये लोग जो यहूदी हैं हमारे नगर में बड़ी हलचल मचा रहे हैं और ऐसे व्यवहार बता रहे हैं जिने ग्रहन करना या मानना हम रोमियों के लिए ठीक नहीं तब भीड के लोग उनके विरोध में इखटे होकर चढ़ाए और हाकिमों ने उनके कपड़े फाड़ कर उतार डाले और उन्हें बेत मारने की आग्या दी और बहुत बेत लगवा कर उन्हें बंदी ग्रह में डाला और दरोगा को आग्या दी कि उन्हें चौकसी से रखे उनकी सुन रहे थे कि इतने में एका एक बड़ा भूई डोल हुआ यहां तक की बंदी ग्रह की नेव हिल गई और तुरंत सब द्वार खुल गए और सब के बंधन खुल पड़े और दरोगा जाग उठा और बंदी ग्रह के द्वार खुले देख कर समझा कि बंदुए उसने तलवार खीच कर अपने आपको मार डालना चाहा। परन्तु पॉलूस ने उचे शब्द से पुकार कर खा, अपने आपको कुछ हानी न पहुचा, क्योंकि हम सब यहां हैं। और उन्होंने उसको और उसके सारे घर के लोगों को प्रभु का वचन सुनाया, और रात को उसी घड़ी उसने उन्हें ले जाकर उनके घावध होए, और उसने अपने सब लोगों समेत तुरंत मप्तिस्मा लिया, और उसने उन्हें अपने घर में ले जाकर उनके आगे पॉलूस से कह सुनाई कि हाकिमों ने तुम्हारे छोड़ देने की आग्या भेज दी है, सो अब निकल कर कुशल से चले जाओ। परंतु पॉलूस ने उनसे कहा, उन्होंने हमें जो रोमी मनुश्य हैं, दो शीट हैराए बिना लोगों के सामने मारा और बंदी ग्रह में डाल और अब क्या हमें चुपके से निकाल देते हैं, ऐसा नहीं, परंतु वे आप आकर हमें बाहर ले जाएं। प्यादों ने ये बातें हाकिमों से कह दी, और वे यह सुनकर की रोमी हैं, दर गए, और आकर उन्हें मनाया, और बाहर ले जाकर बिन्ती की, की नगर से चले फिर वे अमफी पुलिस और अपुलोनिया होकर थिसलूनी के में आएं, जहां यहुदियों का एक आराधना ले था, और पॉलूस अपनी रीती के अनुसार उनके पास गया, और तीन सब्द के दिन पवित्र शास्त्रों से उनके साथ विबाद किया, और उनका अर्थ खोल- कि मसी को दुख उठाना और मरे हुँँ में से जी उठना अवश्य था, और यही ईश्यू जिसकी मैं तुम्हें कथा सुनाता हूँ, मसी है, उनमें से कितनों ने, और भक्त युनानियों में से भहतेरों ने, और बहुत सी कुलीन स्रियों ने मान लिया, और पॉलूस और सि लड मचाने लगे, और यासोन के घर पर चढ़ाई करके उन्हें लोगों के सामने लाना चाहा, और उन्हें ना पाकर वे यह चिलाते हुए यासोन और कितने और भाईयों को नगर के हाक्मों के सामने खीच लाए, कि ये लोग जिन्होंने जगत को उल्टा पुल्टा कर दि उन्होंने लोगों को और नगर के हाकिमों को यह सुना कर घबरा दिया और उन्होंने यासोन और बाकी लोगों से मुचलका लेकर उन्हें छोड़ दिया। ये बाते योही हैं कि नहीं। सो उन्होंने से भहुतों ने और युनानी कुलीन स्त्रियों में से और पुर्षों में से भहुतेरों ने विश्वास किया। किन्तु जब थिसलूनिके के यहुदी जान गए कि पॉलुस बिरिया में भी परमेशर का वचन सुनाता है, तो वहां भी आकर लोगों को उसकाने और हलचल मचाने लगे, तब भायों ने तुरंत पॉलुस को विदा किया कि समुद्र के किनारे चला जाए, परंतु सिलास और तिमुथियूस वही रह गए, पॉलुस के पहुचाने वाले उसे अथेने तक ले गए, और सिलास और तिमुथियूस के लिए यह आग्या लेकर विदा हुए कि मेरे पास बहुत शीखर आओ, जब पॉलुस अथेने में उनकी बाट जो रहा था, तो नगर को मूर्तों से भ विवाद किया करता था, तब इपिकूरी और स्तोई की पनितों में से कितने उससे तरक करने लगे, और कितनों ने कहा यह बकवादी क्या कहना चाहता है, परंतु औरों ने कहा, वह अन्य देवताओं का परचारक मालूम पढ़ता है, क्योंकि वह इश्यू का और पनुर्थ अर्थान का सुसमचार सुनाता था, तब वे उससे अपने साथ अरियू पगुस पर ले गए और पूछा, क्या हम जान सकते हैं कि यह है नया मत जो तू सुनाता है, क्या है, क्योंकि तू अनोखी बातें हमें सुनाता है, इसलिए हम जानना चाहते हैं कि इनका अर्थ क्या ह इसलिए कि सब अथेनवी और परदेशी जो वहां रहते थे नई नई बातें कहने और सुनने के सिवाए और किसी काम में समय नहीं बिताते थे। अंजानने इश्वर के लिए सो जिसे तुम बिना जाने पूझते हो मैं तुम्हें उसका समचार सुनाता हूँ। जिस परमेश्वर ने प्रत्वी और उसकी सब वस्त्वों को बनाया वह स्वर्ग और प्रत्वी का स्वामी होकर हाथ के बनाए हुए मंदरों में नहीं किसी वस्तु का प्रयोजन रख कर मनुश्यों के हाथों की सेवा लेता है क्योंकि वह तो आप ही सब को जीवन और स्वास और सब कुछ देता है। उसने एक ही मूल से मनुश्यों की सब जातियां सारी प्रत्वी पर रहने के लिए बनाई हैं और उनके ठहराय हुए समय और निवास के सिवानों को इसलिए बांधा है कि वे परमेश्वर को ढूणें कदाचित उसे टटोल कर पा जाएं तो भी वे हम में से किसी से दूर नहीं क्योंकि हम उसी में जीवित रहते और चलते फिरते और स्थिर रहते हैं जैसे तुम्हारे कितने कवियों ने भी कहा है कि हम तो उसी के वंश भी हैं। करेगा जिसे उसने ठहराया है और उसे मरे हुँँ में से जिला कर यह बात सब पर प्रमानित कर दी है। मरे हुँं के पनुर्थान की बात सुनकर कितने तो ठठा करने लगे और कितनों ने कहा यह बात हम तुझ से फिर कभी सुनेंगे। इस पर पॉलुस उनके बीच में से निकल गया। परंतु कई एक मनुष उसके साथ मिल गए और विश्वास किया, जिन में दिवनू सियूस अर्यू पगी था और दमरिस नाम एक स्त्री थी और उनके साथ और भी कितने लोग थे। प्रेदितों के कामों का वर्णन अठारवा अध्याय। इसके बाद पॉलूस अथेने को छोड़कर कुरिंथुस में आया, और वहाँ अक्विला नाम एक यहूदी मिला, जिसका जन्म उन्तुस का था, और अपनी पतनी प्रिस्किल्ला समेत इतालिया से नया आया था, क्योंकि क्लॉदियूस ने सब यहूदियों को रोम से निकल जाने की आग्या दी थी, सो वह उनके यहां गया, और उसका और उनका एक ही उद्यम था, इसलिए वह उनके साथ रहा और वे काम करने लगे, और उनका उद्यम तंबू बनाने का था, और वे हर एक सब्द के दिन आराद नालाय में वाद विवात करके, यहूदियों और पॉलूस वचन सुनाने की धुन में लगकर, यहूदियों को गवाही देता था, कि ईश्यू ही मसी है, परन्तु जब वे विरोध और निंदा करने लगे, तो उसने अपने कपड़े जाल कर उनसे कहा, तुम्हारा लोहू, तुम्हारी ही गर्दन पर है, मैं निर्दोश हू अब से मैं अन्य जातियों के पास जाऊंगा, और महां से चल कर वह तीतुस युस्तुस नाम परमेश्वर के एक भक्त के घर में आया, जिसका घर आरादनालाय से लगा हुआ था, तब आरादनालाय के सरदार क्रिस्पुस ने अपने सारे घराने समेत प्रभु पर वास लाए और बप्तिस्मा लिया, और प्रभु ने रात को दर्शन के द्वारा पॉलुस से कहा, मत डर, बरन कहे जा और चुप मत रहे, क्योंकि मैं तेरे साथ हूँ, और कोई तुझ पर चढ़ाई करके तेरी हानी न करेगा, क्योंकि इस नगर में मेरे भूच से लोग है सुवह उन में परमेश्वर का वचन सिखाते हुए देड़ वर्ष तक रहा। तो उचित था कि मैं तुम्हारी सुनता, परन्तु यदि यह वाद विवाद शब्दों और नामों और तुम्हारे यहां की विवस्था के विशय में हैं, तो तुम ही जानो, क्योंकि मैं इन बातों का न्याई बनना नहीं चाहता, और उसने उन्हें न्याई आसन के सामने स निकलवा दिया तब सब लोगों ने आराध नालाय के सरदार सोस्तिनेस को पकड़के न्याय आसन के सामने मारा परंतु गल्लियों ने इन बातों की कुछ भी चिंता ना की। सो पॉलूस बहुत दिन तक वहां रहा फिर भाईयों से विदा होकर किंक्रिया में इसलिए सिर्म उंडाया क्योंकि उसने मननत मानी थी और जहाच पर सुरिया को चल दिया और उसके साथ प्रिस्किला और अक्विला थे और उसने इफसुस में पहुँचकर उनको वहां छोड और आप ही आराध नालाएं में जाकर यहुदियों से विवाद करने लगा जब उन्होंने उससे बिंती की कि हमारे साथ और कुछ दिन रहे तो उसने स्विकार न किया परंतु यह कहकर उनसे विदा हुआ कि यदि परमेश्वर चाहे तो मैं तुम्हारे पास फिर आउंगा तब इफिसस से जहाच खोल कर चल दिया और कैसरिय में उतर कर यरिशलेम को गिया और कलीसिया को नमसकार करके अंताकिया में आया फिर कुछ दिन रहकर वहाँ से चला गया और एक ओर से गलतिया और फ्रूगिया में सब चेलों को स्थिर करता फिरा अपुल्लोस नाम एक यहूदी जिसका जन्म सिकंदरिया में हुआ था, जो विद्वान पुरुष्था और पवित्र शास्त्र को अच्छी तरह से जानता था, इफिसुस में आया, उसने प्रभु के मार्ग की शिक्षा पाई थी, और मन लगा कर यिश्यु के विशे में ठीक ठीक सुनाता और सिखाता था, परन्तु वह केवल यहन्न के बप्तिस्मा की बात जानता था, वह आराद नाले में निडर होकर बोलने लगा, पर प्रिस्किल्ला और अक्विल्ला उसकी बाते सुनकर उसे अपने यहां ले गए, और परमिश्वर का मार्ग उसको और भी ठीक मिलें, और उसने पहुचकर वहां उन लोगों की बड़ी सहायता की, जिनोंने अनुग्रह के कारण विश्वास किया था, क्योंकि वह पवित्र शास्त्र से प्रमान दे दे कर, कि यिशु ही मसी है, बड़ी प्रबलता से यहुदियों को सब के सामने निरुत्तर करता रहा, प्रेदितों के कामों का वर्णन उन्नीस हुआ अध्याय, और जब अपुलोस कुरुंत्युस में था, तो पॉलोस उपर के सारे देश से होकर इफिसुस में आया, और कई चेलों को देखकर उनसे कहा, क्या तुमने विश्वास करते समय पवित्र आत्मा पाया? उन्होंने उससे कहा, हमने तो पवित्रात्मा की चर्चा भी नहीं सुनी, उसने उनसे कहा, तो फिर तुमने किसका बप्तिस्मा लिया? उन्होंने कहा, युहन्ना का बप्तिस्मा, पॉलोस ने कहा, युहन्ना ने यह कहकर मन फिराओ का बप्तिस्मा दिया, कि जो मेरे बाद आने वाल उस पर अर्थात यिश्यू पर विश्वास करना, यह सुनकर उन्होंने प्रभुईश्यू के नाम का बप्तिस्मा लिया, और जब पॉलूस ने उन पर हाथ रखे, तो उन पर पवित्रात्मा उत्रा, और वे भिन भिन भाशा बोलने और भविश्वद्वानी करने लगे, यह सब लगभग बारह पुरुश थे, और वे आरादनालाय में जाकर तीन महिने तक निडर होकर बोलता रहा, और परमेश्वर के राज के विशय में विवात करता और समझाता रहा, परंतु जब कितनों ने कठोर होकर उसकी नहीं मानी, बरन लोगों के सामने इस मार्ग को किया करता था, दो वर्ष तक यही होता रहा, यहां तक कि आसिया के रहने वाले क्या यहूदी, क्या युनानी सब ने प्रभु का वचन सुन लिया, और परमेश्वर पॉलुस के हाथों से सामर्थ के अनोखे काम दिखाता था, यहां तक कि रुमाल और अंगोछे उसकी दे से छुलवा कर बिमानों पर डालते थे, और उनकी बिमारियां जाती रहती थी, और दुष्टात्माएं उनमें से निकल जाया करती थी, परंतु कितने यहुदी जो जाला फूकी करते फिरते थे, यह कहने लगे, कि जिनमें दुष्टात्मा हों, उन पर प्रभु ईश्यू का नाम यह कह कर फोके, कि जिस इश्यू का प्रचार पॉलूस करता है, मैं तुम्हें उसकी शपत देता हूँ, और स्किवा नाम के एक यहुदी महायाजक के साथ पुत्र थे, जो ऐसा ही करते थे, पर दुष्टात्मा ने उत्तर दिया, कि इश्यू को मैं जानती हूँ, औ पॉलूस को भी भैचानती हूँ, परंतु तुम कौन हो, और उस मनुष्ट ने, जिसमें दुष्ट आत्मा थी, उन पर लपक कर, और उन्हें वश में लाकर, उन पर ऐसा उपद्रव किया, कि वे नंगे और घायल होकर उस घर से निकल भागे, और यह बात, इफिसुस के र भोतेरों ने आकर अपने अपने कामों को मान लिया और प्रगट किया, और जादू करने वालों में से भोतों ने अपनी अपनी पोथियां इखटी करके सब के सामने जला दी, और जब उनका दाम जोडा गया, तो पचास हजार रुप्य की निकली, यह प्रभु का वच्चन बल पूरवक फैलता गया, और प्रबल होता गया, जब यह बातें हो चुकी, तो पौलुस ने आत्मा में ठाना की मकी दुनिया और अखाया से होकर यरुशलिम को जाओं, और कहा कि वहां जाने के बाद मुझे रोमा को भी देखना अवश्य है, सो अपनी सेवा करने वालों क्योंकि देमेत्रियूस नाम का एक सुनार अर्तिमिस के चांदी के मंदिर बनवा कर कारीगरों को बहुत काम दिलाया करता था, उसने उनको और और ऐसी वस्तुओं के कारीगरों को इखटे करके कहा, हे मनुश्यों, तुम जानते हो कि इस काम से हमें कितना धन मिलता है, और तुम देखते और सुनते हो कि केवल इफसुस ही में नहीं, वरन प्राया सारे आसिया में यह कहकर इस पॉलुस ने बहुत लोगों को समझाया और भरमाया भी है, कि जो हाथ की कारीगरी हैं, वे इश्वर नहीं, और अब केवल इसी एक बात का ही डर नहीं, कि हमारे इस धन प्रतिष्ठा जाती रहेगी, बरन यह कि महान देवी अर्तिमिस का मंदर तुछ समझा जाएगा, और जिसे सारा आसिया और जगत पूजता है, उसका महत्व भी जाता रहेगा, वे यह सुनकर क्रोट से भर गए, और चिला चिला कर कहने लगे, इफीसियों की अर्तिमिस महा और सारे नगर में बड़ा कोला हल मच गया, और लोगों ने गयुस और अरेस्थरकुस मके दुनिया को जो पॉलुस के संगी यात्री थे पकड़ लिया, और एक चित होकर रंगशाला में दोड़ गए, जब पॉलुस ने लोगों के पास भीतर जाना चाहा, तो चेलों ने उसके कई मित्रों ने उसके पास कहला भेजा, और बिंती की, की रंगशाला में जाकर जोखिम न उठाना, सो कोई कुछ चिलाया, और कोई कुछ, क्योंकि सभा में बड़ी गड़बड़ी हो रही थी, और बहुत से लोग तो यह जानते भी नहीं थे, कि हम किसलिए इखटे हुए हैं, तब उन्होंने सिकंदर को, जिसे यहुदियों ने खड़ा किया था, भीड में से आगे बढ़ाया, और सिकंदर हाथ से सैन करके, लोगों के सामने उत्तर दिया चाहता था, परंतु जब उन्होंने जान लिया, कि वे यहुदी है, तो सब के सब एक शब्द से, क कौन नहीं जानता कि इफिसियों का नगर, बड़ी देवी, अर्तिमिस के मंदिर और ज्यूस की ओर से गिरी हुई मूरत का तहलुआ है, सो जबकि इन बातों का खंडन ही नहीं हो सकता, तो उचित है कि तुम चुपके रहो, और बिना सोचे विचारे कुछ न करो, क्योंकि तुम इन मनुश्यों को लाए हो, जो ना मंदिर के लूटने वाले हैं, और ना हमारी देवी के निंदक हैं, यदि देमेत्रियूस और उसके साथ ही कारीगरों को किसी से विवाद हो, तो कचहरी खुली है और हाकिम भी है, वे एक दूसरे पर नालिश करें, परंतु यदि तुम किसी और बात के विशे में कुछ पूछना चाहते हो, तो नियत सभा में फैसला किया जाएगा, क्योंकि आज के बलवे के कारण हम पर दोश लगाये जाने का डर है, इसलिए कि इसका कोई कारण नहीं, सो हम इस भीड के इखटा होने का कोई उत्तर न दे सकेंगे, और यह कहके उसने सभा को विदा किया, प्रेरितों के कामों का वर्णन बीस्वा ध्याये, जब हुलर थम गया तो पॉलुस ने चेलों को बलवा कर समझाया, और उनसे विदा होकर मकि दुनिया की ओर चल दिया, और उस सारे देश में से होकर और उन्हें बहुत समझा कर वह जब तीन महिने रहकर जहाच पर सूरिया की ओर जाने पर था, तो यहूदी उसकी घात में लगे, इसलिए उसने यह सलहा की, कि मकि दुनिया होकर लौट जाए। पॉलूस आसिया तक उसके साथ हो लिये, वे आगे जाकर तुरौस में हमारी बाट जोहते रहे, और हम अखमीरी रोटी के दिनों के बाद, फिलिप्पी से जहाज पर चड़कर, पांच दिन में तुरौस में उनके पास पहुँचे, और साथ दिन तक वही रहे। जिस अटारी पर हम इखटे थे, उसमें बहुत दिये जल रहे थे, और यूतुखुस नाम का एक जबान, खिड़की पर बैठा हुआ, गहरी नींद से जुक रहा था, और जब पॉलूस देर तक बातें करता रहा, तो वह नींद के जोके में तीसरी अटारी पर से गिर पड और उपर जाकर रोटी तोड़ी और खाकर इतनी देर तक उनसे बातें करता रहा, कि पॉप फट गई, फिर वह चला गया, और वे उस लड़के को जीवित ले आए, और बहुत शान्ती पाई। हम पहले से जहाच पर चढ़कर असुस को इस विचार से आगे गए, कि वहां से हम पॉलुस को चढ़ा लें, क्योंकि उसने यह इसले ठहराया था, कि आप ही पैदल जाने वाला था। हिसस के पास से होकर जाने की ठानी थी, कि कहीं ऐसा ना हो कि उसे आसिया में देर लगे, क्योंकि वह जल्दी करता था, कि यदि हो सके, तो उसे पिंतेकुस्त का दिन यरुशले में कटे। और उसने मिले तुस से इफिसस में कहला भेजा, और कलीसिया के प्राचीनों को बुलवाया, जब वे उसके पास आए, तो उनसे कहा, तुम जानते हो कि पहले ही दिन से जब मैं आसिया में पहुँचा, मैं हर समय तुम्हारे साथ किस प्रकार रहा? अर्थात बड़ी दीनता से और आंसु बहा बहा कर, और उन परिक्षाओं में जो यहूदियों के शर्यंत के कारण मुझ पर आपड़ी, मैं प्रभू की सेवा करता ही रहा, और जो जो बाते तुम्हरे लाप की थी, उनको बताने और लोगों के सामने और घर घर सिखाने से कभी न जुचका, बरन यहूदियों और युनानियों के सामने गवाही देता रहा कि परमेश्वर की और मन फिराना और हमारे प्रभूईश्य मसी पर विश्वास करना चाहिए, और अब देखो, मैं आत्मा में बंधा हुआ, यरुशलेम को जाता हूँ, और नहीं जानता कि कि वहां मुझ पर क्या-क्या बीतेगा, केवल यह है कि पवित्रात्मा हर नगर में गवाही दे दे कर मुझ से कहता है कि बंधन और क्लेश तेरे लिए तैयार है, परन्तु मैं अपने प्रान को कुछ नहीं समझता कि उससे प्रिय जानू, बरन यह है कि मैं अपनी दौड को और उस सेवकाई को पूरी करूं, जो मैंने परमेश्वर के अनुग्रह के सुसमचार पर गवाही देने के लिए प्रभु इशु से पाई है, और अब देखो, मैं जानता हूं कि तुम सब जिन में मैं परमेश्वर के राज का प्रचार करता फिरा, मेरा मोह फिर न इसलिए मैं आज के दिन तुम से गवाही दे कर कहता हूं कि मैं सब के लोहु से निर्दोश हूं, क्योंकि मैं परमेश्वर की सारी मंसा को तुम्हें पूरी रीती से बताने से न जिजगा, इसलिए अपनी और पूरे जुंड की चौक्सी करो, जिसमें पवित्रात्मा ने तुम्हें अध्यक्ष ठहराया है, कि तुम परमेश्वर की कलीसिया की रखवाली करो, जिसे उसने अपने लोहु से मोल लिया है, मैं जानता हूं कि मेरे जाने के बाद फारने वाले भेडिये तुम्हें आएंगे, जो जुंड को न छोड़ेंगे, तुम्हारे ही बीच में से भी ऐसे ऐसे मनुष उठेंगे, जो चेलों को अपने पीछे खीच लेने को टेड़ी मेरी बातें कहेंगे, इसलिए जागते रहो और स्मरण करो, कि मैंने तीन वर्ष तक राद दिन आंसु बहा बहा कर हर एक को चितौनी देना न छोड़ा, और अब मैं तुम्हें परमे मैंने किसी की चांदी, सोने या कपड़े का लालच नहीं किया, तुम आप ही जानते हो कि इन्हीं हाथों ने मेरी और मेरे साथियों की आवशकताएं पूरी की, मैंने तुम्हें सब कुछ करके दिखाया कि इस रीती से परिश्रम करते हुए निरबलों को संभालना और प्र आर्थना की, तब वे सब बहुत रोए और पॉलुस के गले में लिपट कर उसे चुमने लगे, वे विशेश करके इस बात का शोक करते थे, जो उसने कही थी कि तुम मेरा मुँ फिर ना देखोगे, और उन्होंने उसे जहाज तक पहुँचाया, प्रेदितों के कामों का व पत्रा में और एक जहाज फिनीके को जाता हुआ मिला, और उस पर चढ़कर उसे खोल दिया, जब कुपरुस दिखाई दिया, तो हमने उसे बाएं हाथ छोड़ा, और सूरिया को चल कर सूर में उतरे, क्योंकि वहाज जहाज का बोज उतारना था, और चेलों को पाकर हम वह साथ दिन तक रहे, उन्होंने आत्मा के सिखाए पौलूस से कहा, कि एरुशले में पाउं न रखना, जब वे दिन पूरे हो गए, तो हम वहाँ से चल दिये, और सब ने स्त्रियों और बालकों समेत हमें नगर के बाहर तक पहुँचाया, और हमने किनारे पर घुटने टेक कर प्रार्थना की, तब एक दूसरे से विदा होकर हम तो जहाज पर चढ़े, और वे अपने अपने घर लोट गए, तब हम सूर से जल्यात्रा पूरी करके, पतुली मैस में पहुँचे, और भाईयों को नमस्कार करके उनके साथ एक दिन रहे, दूसरे दिन हम वहाँ से च चार कुवारी पुत्रियां थी, जो भविश्दवानी करती थी, जब हम वहाँ बहुत दिन रह चुके, तो अगबुस नाम एक भविश्दत्ता यहूदिया से आया, उसने हमारे पास आकर पॉलुस का पठका लिया, और अपने हाथ पाँँ बांध कर कहा, पवितरात्मा य पठका है, उसको यरुश्देम यहुदी इसी रीती से बांधेंगे, और अन जातियों के हाथ में सौपेंगे, जब ये बातें सुनी, तो हम और वहाँ के लोगों ने उससे बिंती की, कि यरुश्देम को न जाए, परंतु पॉलुस ने उत्तर दिया, कि तुम क्या करते हो कि रो रो कर मेरा मन तोड़ते हो, मैं तो प्रभु ईश्देम के लिए यरुश्देम में न केवल बांधे जाने ही के लिए बरन मरने के लिए भी तैयार हूँ, जब उसने न माना, तो हम यह कहकर चुप हो गए, कि प्रभु की इच्छा पूरी हो, उन दिनों के बाद, हम बांध छांद कर यरुश्देम को चल दिये, कैसरिया के भी कितने चेले हमारे साथ हो लिए, और मना सोन नाम कुपरुस के एक पुराने चेले को साथ ले आए, कि हम उसके यहां तिके, जब हम यरुश्देम में पहुँचे, तो भाई बड़े आनंद के साथ हम से मिले, अन्य जातियों में किये थे, एक एक करके सब बताया, उन्होंने यह सुनकर परमेश्वर की महिमा की, फिर उससे कहा, हे भाई, तू देखता है, कि यहूदियों में से कई हजार ने विश्वास किया है, और सब विवस्था के लिए धुन लगाए हैं, और उनको तेरे विश का खतना कराओ, और ना रीतियों पर चलो, सो क्या किया जाए, लोग अवश्य सुनेंगे कि तू आया है, इसलिए जो हम तुछ से कहते हैं, वहकर हमारे यहां चार मनुष्य हैं, जिन्होंने मननत मानी हैं, उन्हें लेकर उनके साथ अपने आपको शुद्ध कर, और उनके लिए खर्चा दे कि वे सिर मुलाएं, तब सब जान लेंगे कि जो बातें उन्हें तेरे विश्य में सिखाई गई, उनकी कुछ जड़ नहीं हैं, परंतु तू आप भी विवस्था को मान कर उसके अनुसार चलता है, परंतु उन अनजातियों के विश्य में, जिन्होंने विश्वास किया है, हमने यह निर्णा करके लिख भेजा है, कि वे मूर्तों के सामने बली किये हुए माज से और लोहु से और गला घोटे हुँं के माज से और विविचार से बचे रहें, तब पॉलुस उन मनिश्यों को लेकर और दूसरे दिन उनके साथ शुध होकर मंद दिन कब पूरे होंगे। उन्होंने तो इस से पहले तुरुफिमुस इफसी को उसके साथ नगर में देखा था और समस्ते थे कि पॉलुस उसे मंदिर में ले आया है, तब सारे नगर में कोला हल मच गया, और लोग दोड़ कर इखटे हुए और पॉलुस को पकड़ कर मंदिर के बाहर घसीत लाए औ और तुरंथ द्वार बंद किये गए। और उसने क्या किया है, परंतु भीड में से कोई कुछ और कोई कुछ चिलाते रहे, और जब हुलर के मारे ठीक सच्चाई न जान सका, तो उससे गढ़ में ले जाने की आग्या दी। जब वे सीड़ी पर पहुँचा, तो ऐसा हुआ कि भीड के दबाव के मारे सिपाहियों को उसे उठा कर ले जाना पड़ा, क्योंकि लोगों की भीड यह चिलाती हुई उसके पीछे पड़ी कि उसका अंत कर दो। जब वे पॉलूस को गढ़ में ले जाने पर थे, तो उसने पल्टन के सरदार से कहा, क्या मुझे आग्या है कि मैं तुझ से कुछ कहूं। उसने क क्या तू युनानी जानता है, क्या तू वे मिस्री नहीं जो इन दिनों से पहले बलवई बनाकर चार हजार कटार बंद लोगों को जंगल में ले गया। पॉलूस ने कहा, मैं तो तरसुस का यहुदी मनुश्य हूँ, किल किया के प्रसिध नगर का निवासी हूँ, और मैं चुप हो गए, तो वे इबरानी भाषा में बोलने लगा कि प्रेदितों के कामों का वर्णन बाईस्वा ध्याय। हे भाईयों और पित्रों, मेरा प्रत्युत्तर सुनों, जो मैं अब तुम्हारे सामने कहता हूँ, वे यह सुनकर कि वे हमसे इबरानी भाषा में बोलता है और भी चुप रहे। तब उसने कहा, मैं तो यहूदी मनुश्य हूँ, जो किलिकिया के तरसुस में जन्मा, परंतु इस नगर में गमलियल के पाउं के पास बैठकर पढ़ाया गया, और बाप दादों की विवस्ता की ठीक रीती पर सिखाया गया, और परमेश्वर के अहां तक सताया कि उन्हें मरवा भी डाला, इस बात के लिए महायाजक और सब पुर्निय गवाँ हैं, कि उन में से मैं भाईयों के नाम पर चिथियां लेकर दमिश्क को चला जा रहा था, कि जो वहां हों, उन्हें भी दंड दिलाने के लिए बांध कर यरुश्लेम में ला पूचा, तो ऐसा हुआ कि दो पहर के लगभग, एका एक, एक बड़ी जोती आकाश से मेरे चारों और चमकी, और मैं भूमी पर गिर पड़ा, और यह शब्द सुना, कि हे शाओल, हे शाओल, तू मुझे क्यों सताता है, मैंने उत्तर दिया, कि हे प्रभू तू कौन है, उ जो मुझसे बोलता था, उसका शब्द न सुना, तब मैंने कहा, हे प्रभू, मैं क्या करूँ, प्रभू ने मुझसे कहा, उठकर दमिश्क में जा, और जो कुछ तेरे करने के लिए ठहराया गया है, वहां तुछ से सब कह दिया जाएगा, जब उस जोती के तेज के मारे यहूदियों में सुनाम था, मेरे पास आया, और खड़ा होकर मुझसे कहा, हे भाई शाओल, फिर देखने लग, उसी घड़ी मेरे नेत्र खुल गए, और मैंने उसे देखा, तब उसने कहा, हमारे बाप दादों के परमिश्वर ने तुझे इसलिए ठहराया है, कि तू उस की इच्छा को जाने, और उस धर्मी को देखे, और उसके मुह से बाते सुने, क्योंकि तू उसकी ओर से सब मनुश्यों के सामने उन बातों का गवाह होगा, जो तूने देखी और सुनी है, अब क्यों देर करता है, उठ, बबतिस्मा ले, और उसका नाम लेकर अपने पाप न कर रहा था, तो बेसुध हो गया, और उसको देखा, कि मुझ से कहता है, जल्दी करकि एरुशलेम से जट निकल जा, क्योंकि वे मेरे विश्यों में तेरी गवाही न मानेंगे, मैंने कहा, हे प्रभु, वे तो आप जानते हैं कि मैं तुझ पर विश्वास करने वालों को बंदी ग्रह में डालता और जगा जगा आराद नाले में पिटवाता था, और जब तेरे गवाह स्टिफनुस का लोहू बहाया जा रहा था, तब मैं भी वहां खड़ा था, और इस बात में सहमत था, और उसके घातकों के कपड़ों की रखवाली करता था, और उसने मुझ स कहा चला जा, क्योंकि मैं तुझे अन्य जातियों के पास दूर दूर भेजूंगा, वे इस बात तक उसकी सुनते रहे, तब उचे शब्द से चलाए कि ऐसे मनुष का अंत करो, उसका जीवित रहना उचित नहीं, जब वे चलाते और कपड़े फेकते और आकाश में धूल तो पल्टन के सुबेदार ने कहा, कि इसे गढ़ में ले जाओ, और कोडे मार कर जाचो, कि मैं जानू कि लोग किस कारण उसके विरोध में ऐसा चिला रहे हैं, तब उन्होंने उसे तस्मों से बांधा, तो पॉलूस ने उस सुबेदार से जो पास खड़ा था, कहा, क्या यह उचित है कि तुम एक रोमी मनुष को, और वह भी बिना दोशी ठराये हुए कोडे मारो। सुबेदार ने यह सुनकर पल्टन के सरदार के पास जाकर कहा, तू यह क्या करता है, यह तो रोमी मनुष है, तब पल्टन के सरदार ने उसके पास आकर कहा, मुझे बता, क्या तु रोमी है? उसने कहा हाँ. यह सुनकर पल्टन के सरदार ने कहा कि मैंने रोमी होने का पद बहुत रुपिय दे कर पाया है. पौल उसने कहा मैं तो जन्म से रोमी हूँ. तब जो लोग उसे जाचने पर थे वे तुरंट उसके पास से हट गए और पल्टन का सरदार भी यह जानकर कि यह रोमी है और मैंने उसे बांधा है डर गया. दूसरे दिन वे ठीक ठीक जानने की इच्छा से कि यहूदी उस पर क्यों दोश लगाते हैं उसके बंधन खोल दिये और महायाजकों और सारी महासभा को इखटे होने की आग्या दी और पौलुस को नीचे ले जाक उनके सामने खड़ा कर दिया. प्रेदितों के कामों का वर्णन तेईस्वा अध्याए. पौलुस ने महासभा की ओर टक्टकी लगा कर देखा और कहा हे भाईयों मैंने आज तक परमेश्वर के लिए बिलकुल सच्चे विवेक से जीवन बिताया है. हनन्या महायाजक ने उ उनको जो उसके पास खड़े थे उसके मुह पर थपड मारने की आज्या दी. तब पौलुस ने उससे कहा हे चुना फिरी हुई भीत परमेश्वर तुझे मारेगा. तू व्यवस्था के अनुसार मेरा नयाय करने को बैठा है और फिर क्या व्यवस्था के वरुद मुझे मा मायाजक है क्योंकि लिखा है कि अपने लोगों के प्रधान को बुरा ना कहे. तब पौलुस ने यह जानकर कि कि कितने सदूकी और कितने फरीसी हैं सभा में पुकार कर कहा हे भाईयो मैं फरीसी और फरीसियों के वंश का हूँ. मरे हुऊं की आशा और पुनुरत्थान के विशे में मेरा मुकदमा हो रहा है. जब उसने यह बात कही तो फरीसियों और सदूकियों में जगला होने लगा और सभा में फूट पड़ गई. क्योंकि सदूकी तो यह कहते हैं कि ना पुनुरत्थान है ना स्वर्गदूत और ना आत्मा है परंतु फरीसी दोनों मानते हैं. तब बड़ा हल्ला मचा और कितने शास्त्री जो फरीसियों के दलके थे उठकर यों कहकर जगडने लगे कि हम इस मनुष में कुछ बुराई नहीं पाते और यदि कोई आत्मा या स्वर्गदूत उससे बोला है तो फिर क्या? जब बहुत जगडा हुआ तो पल्तन के स से बर्बस निकालो और गढ़ में ले आओ. उसी रात प्रभू ने उसके पास आ खड़े होकर कहा, हे पॉलुस धालस मांध, क्योंकि जैसी तुने यरुष्ले में मेरी गवाही दी, वैसी ही तुझे रोम में भी गवाही देनी होगी. जब दिन हुआ तो यहोदियों ने एका किया, और शपत खाई कि जब तक हम पॉलुस को मार न डाले, तब तक खाएं या पियें, तो हम पर धिकार. जिन्होंने आपस में यह शपत खाई थी, वे चालिस जनों के उपर थे. उन्होंने महायाजकों और पुर्णियों के पास आकर कहा, हमने यह ठाना है कि जब तक हम पॉलुस को मार न डाले, तब तक यदि कुछ चखे भी, तो हम पर धिकार पर धिकार है. इसलिए अब महासभा समेत पल्टन के सरदार को समझाओ, कि उसे तुम्हारे पास ले आए, मानो कि तुम उसके विश्य में और भी ठीक करना चाहते हो, और हम उसके पहुचने से पहले ही उसे मार डालने के लिए तयार रहेंगे. और पॉलुस के भांजे ने सुना कि वे उसकी घात में हैं, तो गढ़ में जाकर पॉलुस को संदेश दिया. पॉलुस ने सूबेदारों में से एक को अपने पास बुला कर कहा, इ यह जवान पल्टन के सरदार से कुछ कहना चाहता है, उसे उसके पास ले जा. पल्टन के सरदार ने उसका हाथ पकड़ कर और अलग ले जाकर पूछा, मुझ से क्या कहना चाहता है? उसने कहा, यहूदियों ने एका किया है कि तुझ से बिंती करें, किकल पॉलुस को में लाएं, मानो तु और ठीक से उसकी जाच करना चाहता है, परन्तु उनकी मत मानना, क्योंकि उनमें से चालीस के उपर मनुष उसकी घात में हैं, जिन्होंने यह ठान लिया है कि जब तक हम पॉलुस को मार न डालें, तब तक खाएं पियें, तो हम पर धिकार. और अभी वे तयार हैं, और तेरे वचन की आस देख रहे हैं, तब पल्टन के सरदार ने जवान को यह आग्या देकर विदा किया, कि किसी से न कहना कि तूने मुझ को ये बातें बताई हैं, और दो सुबेदारों को बुला कर कहा, दो सो सिपाही, सत्तर सवार, और दो सो भ पहर रात बीते कैसरिया को जाने के लिए तयार कर रखो, और पॉलुस की सवारी के लिए घोडे तयार रखो, कि उसे फेलिक्स हाकिम के पास कुशल से पहुचा दें, उसने इस प्रकार की चिठ्ठी भी लिखी, अप्रतापी फेलिक्स हाकिम को कलॉदियूस लूसियास का इस मनुष को यहूदियों ने पकड़ कर मार डालना चाहा, परंतु जब मैंने जाना कि रोमी हैं, तो पल्टन लेकर छुडा लाया, और मैं जानना चाहता था कि वे उस पर किस कारण दोश लगाते हैं, इसलिए उसे उनकी महसभा में ले गया, तब मैंने जान लिया कि वे अपनी विवस्था के विवादों के विशय में उस पर दोश लगाते हैं, परंतु मार डाले जाने या बांधे जाने के योग उसमें कोई दोश नहीं, और जब मुझे बताया गिया कि वे इस मनुष की घात में लगे हैं, तो मैंने तुरंत उसको तेरे पास भेज दिया, और मुद्दैयों को भी आग्या दी कि तेरे सामने उस पर नालिश करें, सो जैसे सिपाहियों को आग्या दी गई थी, वैसे ही पौलुस को लेकर रातों रात अंति पत्रिस में लाए, दूसरे दिन वे सवारों को उसके साथ जाने के लिए छोड़ कर आप गढ़ को लोटे उन्होंने कैसरिय में पहुँचकर हाकिम को चिठी दी और पॉलुस को भी उसके सामने खड़ा किया, उसने पढ़कर पूछा, यह किस देश का है, और जब जान लिया कि किल्किया का है, तो उससे कहा, जब तेरे मुद्दै भी आएंगे, तो मैं तेरा मुकदमा करूंगा, और उसने उसे हिरोदेस के किले में पहरे में रखने की आग्या दी, प्रेरितों के कामों का वर्णन चौबीसमा अध्याए, पांच दिन के बाद हनन्या महायाजक कई पुर्णियों और तिरतुलुस नाम किसी वकील को साथ लेकर आया, उन्होंने हाकिम के सामने पॉलुस पर नालिश की, जब वह बुलाया गया, तो तिरतुलुस उस पर दोश लगा कर कहने लगा, कि हे महाप्रतापी फेलिक्स, तेरे द्वारा हमें जो बड़ा कुशल होता है, और तेरे प्रबंद से इस जाती के लिए कितनी बुराईयां सुधरती जाती हैं, इसको हम हर जगह और हर प्रकार से धन्यवात के साथ मानते हैं, परंतु इसलिए कि तुझे और दुख नहीं देना चाहता, मैं तुझसे बिंती करता हूं कि कृपा करके हमारी दो एक बातें सुन ले, क्योंकि हमने इस मनुश को उपद्रवी और जगत के सारे यहुदियों में बलवा कराने और नासरियों के कुपंथ का मुखिया पाया है, उसने मंदिर को अशुध करना चाहा और हमने उसे पकड़ा, इन सब बातों को जिनके विशे में हम उस पर दोश लगाते हैं, तु आप ही उसको जाच करके जान लेगा, यहुदियों ने भी उसका साथ दे कर कहा, ये बाते इसी प्रकार की हैं, जब हाकिम ने पॉलुस को बोलने के लिए सैन किया, तो उसने उत्तर दिया, मैं यह जान कर, कि तु बहुत वर्षों से इस जाती का न्याय करता है, आनंद से अपना प्रत्युत्तर देता हूं, तु आप जान सकता है, कि जब से मैं ये रुशले में भ भीर लगाते पाया, और ना तो वे उन बातों को, जिनका वे अब मुझ पर दोश लगाते हैं, तेरे सामने सच ठहरा सकते हैं, परंतु यह मैं तेरे सामने मान लेता हूं, कि जिस पंथ को वे कुपंथ कहते हैं, उसी की रीती पर मैं अपने बाप दादों के परमेश्वर क सेवा करता हूं, और जो बातें विवस्था और भविश दख्ताओं की पुस्तकों में लिखी हैं, उन सब की प्रतीती करता हूं, और परमेश्वर से आशा रखता हूं, जो वे आप भी रखते हैं, कि धर्मी और अधर्मी दोनों का जी उठना होगा, इससे मैं आप भी यत कि परमेश्वर की और मनुश्यों की और मेरा विवेक सदा निर्दोश रहे। बहुत वर्षों के बाद मैं अपने लोगों को दान पहुचाने और भेट चढ़ाने आया था। उन्होंने मुझे मंदिर में शुद्ध दशा में बिना भीड के साथ और बिना दंगा करते हुए इस काम में पाया। हाँ आसिया के कई यहूदी थे उनको उचित था कि यदि मेरे विरोध में उनकी कोई बात हो तो यहां तेरे सामने आकर मुझ पर दोश लगाते। या यह आप ही कहें कि जब मैं महासभा के सामने खड़ा था तो उन्होंने मुझ में कौन सा अपरहत पा आज मेरा तुम्हारे सामने मुकदमा हो रहा है। फैलिक्स ने जो इस पंथ की बातें ठीक ठीक जानता था उन्हें यह कहकर टाल दिया कि जब पल्टन का सरदार लूसियास आएगा तो तुम्हारी बात का निर्ने करूंगा और सुवेदार को आग्या दी कि पालुस को सु फैलिक्स अपनी पतनी दुरुसिल्ला को जो यहूदनी थी साथ लेकर आया और पॉलुस को बुलवा कर उस विश्वास के विशे में जो मसी यिशु पर है उस से सुना और जब वह धर्म और सैयम और आने वाले न्याई की चर्चा करता था तो फैलिक्स ने भैमान होकर उत थी इसलिए और भी बुला बुला कर उस से बातें किया करता था परंतु जब दो वर्ष बीत गए तो पुर्कियूस फैस्तुस फैलिक्स की जगह पर आया और फैलिक्स यहूदियों को खुश करने की इच्छा से पॉलुस को बंधुआ छोड़ गया प्रेदितों के कामों क गवर्णन पच्चीसमा अध्याए और मैं आप जल्द वहां जाऊंगा फिर कहा तुम में जो अधिकार रखते हैं वे साथ चलें और यदि इस मनुष ने कुछ अनुचित काम किया है तो उस पर दोश लगाएं और उनके बीच कोई आठ दस दिन रहकर वह कैसरिया गया और दूसरे दिन न्याय आसन पर बैठ अरी दोश लगाएं जिनका प्रमाणवे नहीं दे सकते थे परंतु पॉलुस ने उत्तर दिया कि मैंने न तो यहूदियों की विवस्था का और ना मंदिर का और ना कैसर का कुछ अपराध किया है तब फेस्तुस ने यहूदियों को खुश करने की इच्छा से पॉलुस को उत्तर दिया क्या तू चाहता है कि अरिशलेम को जाए और वहां मेरे सामने तेरा यह मुकदमा तै किया जाए पॉलुस ने कहा मैं कैसर के न्याय आसन के सामने खड़ा हूँ मेरे मुकदमे का यहीं फैसला होना चाहिए जैसा तू अच्छी तरह जानता है यहूदियों का म मुझ पर दोश लगाते हैं यदि उन में से कोई बात सच न ठहरे तो कोई मुझे उनके हाथ नहीं सौप सकता मैं कैसर की दोहाई देता हूँ तब फिस्तुस ने मंत्रियों की सभा के साथ बाते करके उत्तर दिया तूने कैसर की दोहाई दी है तू कैसर के पास जाएगा औ और कुछ दिन बीतने के बाद अगरिपा राजा और बिरनीके ने कैसरिया में आकर फिस्तुस से भेट की और उनके बहुत दिन वहाँ रहने के बाद फिस्तुस ने पौलुस की कथा राजा को बताई कि एक मनुश है जिसे फेलिक्स बंधुआ छोड़ गया है जब मैं रोमियों की यह रीती नहीं कि किसी मनुश को दंड के लिए सौप दें जब तक मुद्दा अलाह को अपने मुद्दैयों के आमने सामने खड़े होकर दोश के उत्तर देने का अवसर न मिले। परंतु अपने मत के और ईश्यू नाम किसी मनुश के विशय में जो मर गया था और पॉलुस उसको जीवित बताता था विवात करते थे और मैं उलज़न में था कि इन बातों का पता कैसे लगाऊं इसलिए मैंने उस से पूछा क्या तू यरुशलिम जाएगा कि वहां इन पॉलुस ने दोहाई दी कि मेरे मुकदमे का फैसला महाराजा धिराच के याँ हो तो मैंने आग्या दी कि जब तक उसे कैसर के पास न भेजू उसकी रखवाली की जाए तब अग्रिपा ने फेस्तुस से कहा मैं भी उस मनुश की सुनना चाहता हूँ उसने कहा तू कल सुन साथ दरबार में पहुँचे तो फैस्तुस ने आग्या दी कि वे पॉलुस को ले आएं। फैस्तुस ने कहा हे महाराजा अग्रिपा और हे सब मनुश्यों जो यहां हमारे साथ हो तुम इस मनुश को देखते हो जिसकी विशे में सारे यहुदियों ने यरुशलेम में और जहां भी चिला चिला कर मुझसे बिन्ती की कि इसका जीवित रहना उचित नहीं। परंतु मैंने जान लिया कि उसने ऐसा कुछ नहीं किया कि मार डाला जाए। और जब कि उसने आप ही महाराजा धिराज की दोहाई दी तो मैंने उसे भेजने का उपाई निकाला। इसलिए मैं उसे तुम्हारे सामने और विशेश करके हे महराजा अगरिपा तेरे सामने लाया हूँ कि जाचने के बाद मुझे कुछ लिखने को मिले, क्योंकि बंधवे को भेजना और जो दोश उस पर लगाए गए उन्हें ना बताना मुझे व्यर्थ समझ पड़ता है। प्रेरितों के कामों का वर्णन 26 मा अध्याए। अगरिपा ने पौलूस से कहा, तुझे अपने विशे में बोलनी की आग्या है। तब पौलूस हाथ बढ़ा कर उत्तर देने लगा, कि हे राजा अगरिपा, जितनी बातों का यहुदी मुझ पर दोश लगाते हैं, आज त जानता है, सो मैं बिंती करता हूँ, धीरत से मेरी सुन ले। जैसा मेरा चाल चलन आरम से अपनी जाती के बीच और यहुदी जानते हैं। वे यदि गवाही देना चाहते हैं, तो आरम से मुझे पहचानते हैं, कि मैं फरीसी होकर अपने धर्म के सबसे खरे पंथ के अनुस पर मुकदमा चल रहा है। उसी प्रतिग्या के पूरे होने की आशा लगाए हुए, हमारे बारहों गोत्र अपने सारे मन से राद दिन परमेश्वर की सेवा करते आये हैं। हे राजा, इसी आशा के विशे में यहुदी मुझ पर दोश लगाते हैं। जबकि परमेश्वर म इश्यू नासरी के नाम की विरोध में मुझे बहुत कुछ करना चाहिए। और मैंने यरुश्ले में ऐसा ही किया, और महायाजकों से अधिकार पाकर बहुत से पवित्र लोगों को बंदी ग्रह में डाला, और जब वे मार डाले जाते थे, तो मैं भी उनके विरोध में ऐसा पागल हो गया कि बाहर के नगरों में भी जाकर उन्हें सताता था। इसी धुन में जब मैं महायाजकों से अधिकार और परवाना लेकर दमिश्क को जा रहा था, तो हे राजा मार्ग में दो पहर के समय मैंने आकाश से सूर के तेच से भी बढ़कर एक जोती अपने औ मुझसे यह कहते हुए यह शब्द सुना, कि हे शाओल, हे शाओल, तू मुझे क्यों सताता है, पैने पर लात मारना तेरे लिए कठिन है, मैंने कहा, हे प्रभु तू कौन है, प्रभु ने कहा, मैं यीश्यू हूँ, जिसे तू सताता है, प्रण्द तू उठ, अपने और उनका भी जिनके लिए मैं तुझे दर्शन दूँगा, और मैं तुझे तेरे लोगों से और अन्य जातियों से बचाता रहूंगा, जिनके पास मैं अब तुझे इसलिए भेशता हूं, कि तु उनकी आंखें खोले, कि वे अंधकार से जोती की और, और शैतान के अधिकार से परमेश्वर की और फिरें कि पापों की ख्षमा और उन लोगों के साथ जो मुझ पर विश्वास करने से पवित्र किये गए हैं मिरास पाएं। मुझे मंदिर में पकड़ के मार डालने का यतन करते थे। सो परमेश्वर की सहायता से मैं आज तक बना हूँ और छोटे बड़े सभी के सामने गवाही देता हूँ और उन बातों को छोड़ कुछ नहीं कहता जो भष्षदक्ताओं और मूसा ने भी कहा कि होने वाली हैं कि मस ही को दुख उठाना होगा और वही सबसे पहले मरे हुँ में सजी उठकर हमारे लोगों में और अन जातियों में जोती का परचार करेगा। जब वैं इस रीती से उत्तर दे रहा था तो फेस्तुस ने उचे शब्द से कहा हे पौलूस तू पागल है बहुत विद्या ने त प्रतापी फेस्तुस मैं पागल नहीं परंतु सच्चाई और बुद्धी की बाते कहता हूँ राजा भी जिसके सामने मैं निडर होकर बोल रहा हूँ ये बातें जानता है और मुझे प्रतीती है कि इन बातों में से कोई उससे छिपी नहीं क्योंकि यह घटना तो कोने में नहीं हुई हे राजा अग्रिपा क्या तू भर्षदक्ताओं के प्रतीती करता है हाँ मैं जानता हूँ कि तू प्रतीती करता है तब अग्रिपा ने पौलुस से कहा तू थोड़े ही समझाने से मुझे मसीही बनाना चाहता है पौलुस ने कहा परमेश्वर से मेरी प्रार् मेरे समान हो जाएं तब राजा और हाकिम और बिरनी के और उनके साथ बैठने वाले उठ खड़े हुए और अलग जाकर आपस में कहने लगे यह मनुश ऐसा तो कुछ नहीं करता जो मृत्यू या बंधन के योग्य हो अगरिपा ने फेस्तुस से कहा यदि यह मनुश कैसर की दोहाई न देता तो छूट सकता था प्रेदितों के कामों का वर्णन सत्ताइसम अध्याए जब यह ठहराया गया कि हम जहाच पर इतालिया को जाएं तो उन्होंने पॉलूस और कितने और बंधों को भी यूलियूस नाम अगुस्तुस की पल्तन के एक सुबेदार के हाथ स सिलूनी के का एक मकीदूनी हमारे साथ था दूसरे दिन हमने सैदा में लंगर डाला और यूलियूस ने पॉलूस पर क्रपा करके उसे मित्रों के यहां जाने दिया कि उसका सत्कार किया जाए वहां से जहाच खोल कर हवा विरुध होने के कारण हम कुपरुस की आड में होक चले और किलकिया और पमफूलिया के निकट के समुद्र में होकर लूसिया के मूरा में उतरे वहां सूबेदार को सिकंदरिया का एक जहाच इतालिया जाता हुआ मिला और उसने हमें उस पर चढ़ा दिया और जब हम बहुत दिनों तक धीरे धीरे चलकर कठिन्ता से उसके सामने पहुँचे, तो इसलिए कि हवा हमें आगे बढ़ने न देती थी, सलमोने के सामने से होकर क्रेते की आड में चले, और उसके किनारे किनारे कठिंता से चलकर शुभ लंगर बारी नाम एक जगह पहुँचे, जहां से लस्या नगर निकट था। ऐसा जान पड़ता है कि इस यात्रा में विपत्ती और बहुत हानी ना केवल माल और जहाज की वरन हमारे प्राणों की भी होने वाली है। परंतु सुबेदार ने पौलुस की बातों से मांजी और जहाज के स्वामी की बढ़कर मानी और वह बंदर स्थान जाडा काटने के ल जो दखिन पच्छिम और उत्तर पच्छिम की ओर खुलता है। जब कुछ-कुछ दखिनी हवा बहने लगी तो यह समझ कर कि हमारा मतलब पूरा हो गया, लंगर उठाया और किनारा धरे हुए क्रेते के पास से जाने लगे। परंतु थोड़ी देर में वहां से एक बड़ी आंधी उठी जो यूर कुलीन कहलाती है। जब यह जहाच पर लगी तब वह हवा के सामने ठैर ना सका, सो हमने उसे बहने दिया और इसी तरह बहते हुए चले गए। तब कौदा नाम एक छोटे से टापू की आड में बहते बहते हम कठिंता से डोंगी को वश में कर सके। मलाहों ने उसे उठा कर अने कुपाई करके जहाच को नीचे से बांधा और सुर्तिस के चोर बालू पर टिक जाने के भैसे पाल और सामन उतार कर बहते हुए चले गए। और जब हमने आंधी से बहुत हिचकोले और धके खाए तो दूसरे दिन वे जहाच का माल फेकने और बड़ी आंधी चल रही थी तो अंत में हमारे बचने की सारी आशा जाती रही। जब वे बहुत उपवास कर चुके तो पॉलोस ने उनके बीच में ख़डा होकर कहा, हे लोगो, चाहिए था कि तुम मेरी बात मान कर क्रेते से ना जहाच खोलते और ना यह विपत और हा हानी उठाते, परंतु अब मैं तुम्हें समझाता हूँ कि धालस बांधो, क्योंकि तुम में से किसी के प्राण की हानी ना होगी केवल जहाच की, क्योंकि परमेश्वर जिसका मैं हूँ और जिसकी सेवा करता हूँ, उसके स्वर्गदूत ने आज रात मेरे पास आकर कहा, हे पॉलुस मत डर, तुझे कैसर के सामने खड़ा होना अवश्य है, और देख, परमेश्वर ने सब को जो तेरे साथ यात्रा करते हैं, तुझे दिया है, इसलिए हे सज्जनों धालस बांधो, क्योंकि मैं परमेश्वर की प्रतीती करता हूँ, कि जैसा मुझ से कहा गया है वैसा ही होगा, परन्तु हमें किसी तापू पर जाटिकना होगा। जहाच की पिछाडी चार लंगर डाले और भोर का होना मनाते रहे। परन्तु जब मलाह जहाच पर से भागना चाहते थे और गलही से लंगर डालने के बहाने दोंगी समुद्र में उतार दी, तो पौलूस ने सूबेदार और सिपाहियों से कहा, यदि ये जहाच पर न रह तो तुम नहीं बच सकते, तब सिपाहियों ने रसे काट कर डोंगी गिरा दी, जब भोर होने पर था, तो पौलूस ने यह कहके सब को भोजन करने को समझाया, कि आज चौदह दिन हुए, कि तुम आस देखते देखते भूके रहे, और कुछ भोजन न किया, इसलिए तुम खालो, जिससे तुम्हारा बचाओ हो, क्योंकि तुम में से किसी के सिर का एक बाल भी न गिरेगा, और यह कहकर उसने रोटी लेकर सब के सामने परमेश्वर का धन्यवाद किया, और तोड कर खाने लगा, तब वे सब भी धालस बांध कर भोजन करने लगे, हम सब मिलकर जह 176 जन थे, जब वे भोजन करके तुरुप्त हुए, तो गेहुं को समुद्र में फेक कर जहाज हलका करने लगे, जब बिहान हुआ, तो उन्होंने उस देश को नहीं पहचाना, परंतु एक खाली देखी, जिसका चौरस किनारा था, और विचार किया, कि यदी हो सके तो इस पर जहाज को टिकाएं, तब उन्होंने लंगरों को खोल कर समुद्र में छोड़ दिया, और उसी समय पतवारों के बंधन खोल दिये, और हवा के सामने अगला पाल चढ़ा कर किनारे की ओर चले, परंतु दो समुद्र के संगम की जगह पढ़कर उन्होंने जहाज को टिका और गल ही तो धक्का खाकर गल गई और टल न सकी, परंतु पिछाडी लहरों के बल से तूटने लगी, तब सिपाहियों का यह विचार हुआ कि बंधों को मार डालें, ऐसा ना हो कि कोई पैर के निकल भागे, परंतु सुबेदार ने पॉलुस को बचाने की इक्छा से उन् पर और कोई जहाच की और वस्तों के सहारे निकल जाए, और इस रीती से सब कोई भूमी पर बच निकले, प्रेदितों के कामों का वर्णन 28 वा अध्याए, जब हम बच निकले तो जाना कि यह टापू मिलीते कहलाता है, और उन जंगली लोगों ने हम पर अनोखी कृपा की क्योंकि मेह के कारण जो बरस रहा था और जाले के कारण उन्होंने आग सुलगा कर हम सब को ठहराया, जब पौलुस ने लकडियों का गठा बटोर कर आग पर रखा, तो एक सांप आच पाकर निकला और उसके हाथ से लिपट गया, जब उन जंगलीों ने सांप को उसके रहने न दिया, तब उसने सांप को आग में जटक दिया और उसे कुछ हानी न पहुची, परंतु वे बाट जो होते थे कि वे सूज जाएगा या एका एक गिर के मर जाएगा, परंतु जब वे बहुत देव तक देखते रहे और देखा कि उसका कुछ भी नहीं बिगला, त उसने हमें अपने घर ले जाकर तीन दिन मित्रभाव से पहुनाई की, पुबलियूस का पिता ज्वर और आउं लोहु से रोगी पड़ा था, सो पॉलूस ने उसके पास घर में जाकर प्रार्तना की और उस पर हाथ रखकर उसे चंगा किया, जब ऐसा हुआ, तो उस जहाच पर रख दिया। और उनके कहने से हम उनके यहां साथ दिन तक रहे, और इस रीती से रोम को चले, वहां से भाई हमारा समचार सुनकर अप्पियूस के चौक और तीन सराय तक हमारी भेट करने को निकलाए, जिन्हें देखकर पॉलूस ने परमिश्वर का धन्यवाद किया और धारस बांधा जब हम रोम में पहुँचे तो पॉलूस को एक सिपाही के साथ जो उसकी रखवाली करता था, अकेले रहने की आग्या हुई, तीन दिन के बाद उसने यहोदियों के बड़े लोगों को बलाया, और जब वे इखटे हुए, तो उनसे कहा, हे भाईयो, मैंने अपने लोगों के या बाब दादों के विवारों के विरोध में कुछ भी नहीं किया, तो भी बंधुआ होकर यरुशलेम से रोमियों के हाथ सौपा गया, उन्होंने मुझे जाच कर छोड़ देना चाहा, क्योंकि मुझ में मृत्यू की योग ये कोई द चीत करूं क्योंकि इसराइल की आशा के लिए मैं इस जंजीर से जकड़ा हुँ, उन्होंने उससे कहा, ना हमने तेरे विश्य में यहूदियों से चिथ्या पाई, और ना भाईयों में से किसी ने आकर तेरे विश्य में कुछ बताया, और ना बुरा कहा, परंतु तेरा व उसके यहां इखटे हुए, और वह परमेश्वर के राज्य की गवाही देता हुआ, और मूसा की वेवस्था और भविश्दक्ताओं की पुस्तकों से यिश्य के विश्य में समझा समझा कर, भोर से सांज तक वरनन करता रहा, तक कितनों ने उन बातों को मान लिया, और कित पुस्तनों ने प्रतीती न की, जब आपस में एक मत न हुए, तो पॉलुस के इस एक बात के कहने पर चले गए, कि पवित्रात्मा ने ये शाया भश्दक्ता के द्वारा तुम्हारे बाबदादों से अच्छा कहा, कि जाकर इन लोगों से कहे, कि सुनते तो रहोगे, परन तुन न बूजोगे, क्योंकि इन लोगों का मन मोटा, और उनके कान भारी हो गए, और उन्होंने अपनी आखें बंद की हैं, ऐसा ना हो, कि वे कभी आखों से देखें, और कानों से सुनें, और मन से समझें, और फिरें, और मैं उन्हें चंगा करूं। सो तुम जानो, कि परमेश्वर के इस उद्धार की कथा, अन्य जातियों के पास भेजी गई है, और वे सुनेंगे। जब उसने यह कहा, तो यहूदी आपस में बहुत विवात करने लगे, और वहां से चले गए, और वह पूरे दो वर्ष अपने भाले के घर में रहा, और जो उसके पास आते थे, उन सब से मिलता रहा, और बिना रोक टोक बहुत निडर होकर परमेश्वर के राजी का प्रचार करता, और प्रभुईश्यमसी की बातें सिखाता रहा.